इस सवा में उपस्थित सभी माताओ बेहनों मंच पर आसीन आज के कारिक्रम के मुख्यति थी और बैतूल के जिलादिकारी माननिय श्री अरुन भाई मंच पर आसीन मेरी सहयोगी डॉक्टर पुश्पांजली शर्मा वेहन मंच पर आसीन मेरे सहयोगी श्री विवेक भाई विवेक भाई और पुश्पांजली बेहन दोनों हमारे भारत स्वाविमान के प्रांतिय प्रभारी है उनके साथ श्री दीपेंद्र भाई श्री प्रत्पाल भाई और विशेश रूप से बैतूल इकाई भारत स्वाविमान की जो है उसकी संरक्षिका माता श्री मती गोतावरी जी और रमेश भाई मैं आप सबको प्रणाम करता हूँ नमन करता हूँ विशेश रूप से आज इस व्याख्यान समारो में मेरे पूझे माता पिता उपस्थित हैं उनको चरण वंदन करता हूँ उनसे आशिरवाद की प्रार्थना करता हूँ आकांग्षा करता हूँ आप सभी के बीच में मैं यहां आ सका इसके लिए विशेश रूप से मैं श्री खंडेलवाल जी का बहुत आभर व्यक्त करता हूँ जिन्होंने बड़ा परिश्रम किया बहुत महनत की और मुझे यहां बैतूल में बुला लिया बार बार उनका फोन मेरे पास गया एक दिन जरूर समय निकाल कर बैतूल आना है उनके आग्रह को मैं टाल नहीं सका और मेरे दिल में भी बहुत दिन से तमना थी कि मैं बैतूल फिर से जाऊं क्योंकि एक बार आज से कुछ बारे तेरे साल पहले मैं बैतूल आया था उसके बाद बीच में नहीं आ सका तो मेरे भी मन में था कि एक बार फिर से जाना है तो ये सारे सायोंग एक साथ बन गए इश्वर की कोई क्रपा हो गई उनकी कोई योजना है जिसके तहट मैं यहां आ गया आप से बात करने के लिए समबात करने के लिए आप सभी को भारत स्वाविमान के बारे में पता है फिर भी रेखांकित करने के लिए दो-तीन बातें कहना चाहता हूं अपने देश में परम पुझनिये स्वामी रामदेव जी ने भारत स्वाविमान नाम का एक अभ्यान शुरू किया है ये अभ्यान पांच जनवरी 2009 से शुरू हुआ है सारे देश के धाई लाक से ज़ादा कारी करता योग सिक्षक इस अभ्यान में सहभागी है आने वाले लगबग पांच-छे महिनों के बाद करीब 11 लाख से ज़्यादा कारे करता इस अभ्यान के सदस्य बनेंगे ऐसा विश्वास है, ऐसी योजना भी चल रही है और 5 करोड से ज़्यादा परोक्ष सहयोगी इस अभ्यान में हमारी ताकत बनेंगे, हमारे हाथ बनेंगे, ऐसा हमारा संकल्प है सारे देश में एक बड़ा संगठन खड़ा करके इस भारत स्वाविमान अभ्यान को हम सफल बनाना चाहते हैं भारत स्वाविमान का जो अभ्यान हमने शुरू किया इसके पीछे का उद्देश है क्या कारण से हम ये काम कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं आजादी मिलने के 62 साल के बाद भारत स्वाविमान जैसी बात करने की जरूरत क्या है इन सब प्रशनों का उत्तर आज के इस व्याक्यान में देने की कोशिश करूँगा आपने परमपूजनिये स्वामी रामदेव जी को जाना और पहचाना है इस बात से कि उन्होंने योग और प्राणायाम के माध्यम से भारत और भारत के बाहर रहने वाले सभी नागरिकों को अच्छा स्वास्थ प्रदान करने का एक अभ्यान चलाया हुआ है सभी लोग स्वस्थ रहें, सभी लोग निरोगी रहें उनके जीवन में सुख हो, उनके जीवन में सदा, निरोगता रहें इसके लिए ये अभ्यान चल पड़ा है अब इस अभ्यान के साथ साथ स्वामी जी ने भारत स्वाविमान का भी अभ्यान शुरू कर दिया है तो पहला अभयान जो निरोगी रखने के लिए स्वास्थ प्रदान करने के लिए है वो सभी नागरिकों के व्यक्तिगत स्वास्थ के लिए है दूसरा अभयान जो है वो देश के स्वास्थ को बहतर बनाने के लिए भारत स्वाविमान का है अपने देश का स्वास्थ भी अच्छा हो अपने देश की समस्याओं का समाधान हो अपने देश की व्यवस्थाओं में बदलाओ हो अपने देश की सारी की सारी छोटी से लेकर बड़ी व्यवस्थाओं जो इस देश के आम आदमी के लिए काम करती है वो बहतर से बहतर होती जाएं भारत में जो कुछ अच्छा है वो और आगे बढ़े और जो खराब है वो समाप्त हो जाए हमारे देश में पिछले धाई तीन सो साल की गुलामी जो अंग्रेजों की आई उसमें बहुत सारी खराबियां आ गई है और पिछले हजार साल के जो विदेशी हमले हुए अपने देश पर उनके कारण हम में कुछ खराबियां आ गई है तो जो खराबियां हम में आई हैं वो दूर हो जाएं और हमारी जो अच्छाईयां हैं हमारी जो बहतरी है वो ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़े और सारे देश को उसका लाब मिले दुनिया को भी उसके बारे में जानकरी हो इस दरश्टी से ये भारत स्वाविमान का भियान शुरू किया गया है इस भारत स्वाविमान के कुछ उद्देशे हैं उनमें से एक उद्देशे है हमारे देश का जो आर्थिक और राजनेतिक भ्रष्टाचार है इसको समाप्त करना दूसरा उद्देश है हमारे देश की जो कर व्यवस्था है जो टेक्सेशन का सिस्टम है इसको पूरी तरह से बदलना तीसरा उद्देश है भारत की सिक्षा व्यवस्था का संपुन रूप से स्वदेशी करन करना भारतिय करन करना चौथा उद्देश है हमारी देश की जो न्याय व्यवस्था है उसका संपुन रूप से स्वदेशी करन भारतिय करन करना पांचमा उद्देश है हमारी अर्थव्यवस्था का स्वदेशी करन करना भारतिय करन करना छटा उद्देश है हमारे देश की जो सामाजिक कुरीतियां हैं उनको जड़ मूल से नाश करना जैसे शराब है, बीडी है, सिगरेट है, गुटका है, तमबाकू है, व्यसन के आधीन रखने वाली जो खराब बातें देश और समाज में फैली हैं, इनकी समाप्ती करना साथमा उद्देश है भारत देश के परियावरण को और जादा बहतर बनाना, आठमा उद्देश है इस देश की गरीबी, भुकमरी, बेरोजगारी की जो परिस्थती बन गई है, उसको पूरी तरह से नेस्तना बूद करना, और नवा उद्देश है हमारे देश की जनसंख्य को नियंतृत कर पाना, ये नौ उद्देशों के लिए भारत स्वाविमान बना है, इनी की पूरती के लिए हम ये काम करने की तैयारी कर रहे हैं, आपके मन में एक सवाल आएगा, कि अगर हम इन उद्देशों की पूरती के लिए काम करना चाहते हैं, तो आज़ादी के 62 सा कि इन उद्देशों की पूर्टी नहीं हो पाई है। हम लोग अध्यान करते हैं अब भ्यास करते हैं आप भी थोड़ा बहुत देश के बारे में जानने और समझने का माद़ा रखते हैं हमारा अध्यान और आपकी समझ दोनों को अगर मैं जोड़ दूं तो ऐसा लगता है कि आज़ादी के 62 साल के बाद भी हम उन उद्देशों की पूरती नहीं कर पाए हैं जिन उद्देशों की पूरती के लिए आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई हमारे देश के करांतिकारियों ने जिन उद्देशों के लिए आजादी लाई है वो उद्देशे अभी भी अधूरे है अगर कुछ करांतिकारियों का नाम लेकर मैं बात करूँ तो इस देश के सबसे महान करांतिकारियों में एक सबसे कम उम्र में फांसी के फंदे पर चड़ने वाले जो करांतिवीरों में जिनकी गिंती होती है अमर शहीद भगत सिंग, अमर शहीद चंदर शेकर आजाद अमर शहीद उधम सिंग, अमर शहीद खुदी राम वोस अमर शहीद हमारे देश के ऐसे सचिंदरनाथ सान्याल अमर शहीद हमारे देश के बहुत बड़े उद्देशे के लिए समर्पेत राम प्रसाद बिस्मिल अमर शहीद हमारे देश के आशफाक उल्ला अमर शहीद अजीम उल्ला ऐसे एक दो नहीं साथ लाक बत्तीस हजार शहीद जिन्होंने इस देश के लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया बलिदान किया उनके सपने जो थे वो अभी भी पूरे नहीं हुए इन शहीदों के दस्तावेजों को पिछले कई वर्षों से मैं पढ़ता हूँ तो देख के दुख होता है कि ये सारे शहीद चाहते थे कि भारत आजाद हो और आजादी के बाद भारत की एक भी समस्या का समाधान जो अंग्रेजों ने पैदा की हैं वो भारत की व्यवस्था क समाधान करे अंग्रेजों की पैदा की गई गरीबी की समस्या, बेरुजगारी की समस्या, भुकमरी की समस्या, ब्रश्टाचार की समस्या, सामाजिक छुआ छूट, उँचनी चादी की सामाजिक हमारी समस्या इन सबका समाधान हमारे शहीद चाहते थे बगत सिंग की बात अगर आप से कहूं तो उन्होंने जेल में रहते हुए जब उनकी गिरफतारी हो गई थी आप जानते हैं उन्होंने एक अंग्रेज अधिकारी की हत्या की थी, उसका नाम था सांडर्स सांडर्स ने हमारे देश के एक करांतिकारी लाला लाच पत्राई को लाठियों से इतना पीटा था कि श्री लाला लाच पत्राई की मरत्यू हो गई थे हमारे भारत देश में अंग्रेजों के खिलाफ जुलूस निकालने के अंग्रेजों के खिलाफ रैली निकालने के एक कारिकरम में लाला लाच पत्राय शामिल थे उनके उपर लाठियां बारी गईी, सिर पर उनके लाठियां बरसाई गईी परिणाम ये हुआ उनकी मृत्ति हुई जिस अंग्रेज अधिकारी ने ये काम किया उसका नाम था सांडर्स भगत सिंग्ने उनको मार देने का, खतम कर देने का संकल्ब किया था और एक दिन उसको उन्होंने पूरा कर दिया, सांडर्स को गोली मारी उसके बाद भगत सिंग ने हमारे देश की संसद में बम फेका था वो आप भी जानते हैं और संसद में बम फेका गया था अंग्रेजी सरकार के कान खोलने के लिए क्योंकि अंग्रेजी सरकार भारत के लोगों की कोई बात सुनने को तैयार नहीं थी उसके बाद भगत सिंग जी गरफतारी के बाद उनको लाहोर जेल में रखा गया 1931 में 23 मार्च को उनको फांसी हुई थी फांसी से दो साल पहले भगत सिंग ने एक घोशना पत्र जारी किया था 1929 में जेल में रहते हुए उन्होंने एक मैनिफेस्टो बनाया था क्योंकि बहुत लोग उनसे जेल में मिलने के लिए आते थे और वो उनसे यही कहते थे कि आप इस देश में क्या करना चाहते हैं वो लिख कर हमारे देश के लोगों को बताईए क्योंकि जेल से बाहर तो जा नहीं सकते व्याख्यान दे नहीं सकते भाशन हो नहीं सकता तो श्री बगत सिंग ने एक घोशना पत्र तयार किया था उस घोशना पत्र को आप देखेंगे तो उसमें पहला ही बिंदू है वो ये कह रहे हैं और लिख रहे हैं कि आजादी मिलने के बाद इस देश में सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि अंग्रेजों की बनाई गई पूरी व्यवस्थाएं बदल जानी चाहिए उस घोशना पत्र में दूसरी बात ये कह रहे हैं कि अंग्रेजों ने भारत के नागरिकों की लूट करके जितना धन यहां से ले गए हैं अंग्रेज यहां से उस धन की किसी तरह से भारत में वापसी होनी चाहिए तीसरा बिंदू उन्होंने लिखा है कि भारत देश के गरीबों की गरीबी संपूर्ण समाप्त होनी चाहिए चौथा बिंदू है बेरोजगारी इस देश से मिट जानी चाहिए पांचमा बिंदू उन्होंने लिखा है कि भारत के लोगों का सम्मान इतना होना चाहिए वो हमारे देश के गरीब से गरीब आदमी हो साधरन से साधरन आदमी हो उनको भी इस देश में जिंदा रहने का उतना ही सम्मान जनक अधिकार मिले जो किसी करोड़पती को मिलता है ऐसे उन्होंने करी 28 से 29 बिंदू का घोषणापत्र लिखा था कुछ इसी तरह का घोषणापत्र चंदरशेकर आजाद ने बनाये था वो 1924 में बनाये था 1924 में चंदरशेकर आजाद ने घोषणापत्र तयार किया था उनका संगठन था हिंदुस्तानी सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन इस संगठन के अध्यक्ष थे पंडित राम प्रसाद बिस्मिल इसके उपाध्यक्ष थे मनमत नात कुप्त इसके सेक्रेटरी हुआ करते थे चंदरशेकर आजाद और इसमें 14 और करांतिकारी शामिल थे सचिंदरनात लाहडी थे इसके वो जॉइंट सेक्रेटरी हुआ करते थे ये संगठन का भी गोश्रापत्र 1924 में आया था इसी तरह लोकमा निबाल गंगाधर तिलक ने भारत की आजादी और संपूर्ण स्वराजी के लिए गोश्रापत्र तयार किया था वो 1894 में पूरे देश के सामने रखा गया था थोड़े संसोधन के बाद 1905 में वो फिर देश के लोगों के सामने रखा गया था उसमें उन्होंने सबसे बड़ा जोर दिया था कि जब तक स्वदेशी की इस्थापना भारत में नहीं होगी स्वराज जी नहीं आएगा और ऐसे एक एक नहीं बहुत सारे करांतिकारियों के नाम लेके मैं आप से कह सकता हूँ ये करांतिकारी हुआ करते थे नाना साहब पेश्वा उन्होंने एक घोश्णा पत्र 1857 में लिखा था जब आजादी का पहला संगराम इस देश में हुआ था उसमें भी उन्होंने कुछ इसी तरह की बातें लिखी थी अंग्रेज चले जाएं अंग्रेजों की सरकार चली जाए अंग्रेजों की व्यवस्था खतम हो जाए स्वदेशी व्यवस्था हो गरीबी दूर हो बेकारी दूर हो ये सारे नाम लेने के पीछे मेरा एक ही आशा है कि मैं आपके ध्यान में एक ही बात लाना चाहता हूँ वो ये कि भारत के सारे करांतिकारियों का कोई सपना था देश की आजादी के लिए देश की स्वतंतरता के लिए और उस सपने के लिए पूरा जीवन उन्होंने कुर्बान कर दिया किसी ने तेईस साल की उमर में फांसी के फंदे को चूम लिया तो किसी ने 16 साल की उमर में फांसी के फंदे को चूम लिया। खुदी राम बोस को जब फांसी हुई थी तो उनकी उमर मात्र 16 साल की थी। और अंग्रेजी सरकार के कानून के खिलाफ उनको फांसी हुई थी। अंग्रेजों की सरकार का उस समय का कानून था कि 18 साल से कम उम्र के किसी भी बच्चे को फांसी नहीं दी जा सकती लेकिन खुदीराम बोस को 16 साल की उमर में ही फांसी पे चड़ा दिया अंग्रेजों ने तो खुदीराम बोस रहे हो जिनकी 16 साल की उमर में फासी हो या शहीद भगत सींग हो जिनकी 23 साल की उमर में फासी हो या चंदरशेकर राजाद की शहादत जो 25-26 साल की उमर में हुई सभी क्रांतिकारियों ने अपने जीवन का वो समय दाओं पे लगाया जो सबसे गोल्डन पीरियड होता है सुवन योग होता है जवानी का समय होता है अपनी पूरी जवानी को देश के लिए होम कर दिया और ऐसे एक दो क्रांतिकारी नहीं थे साथ लाख बत्तीस अजार थे जहां से की रानी लक्षमेबाई हो रानी जहलकारी बाई हो कित्तूर चनम्मा हो रानी दुरगावती हो किसी का भी नाम लेके आप देखेंगे जहाकने की कोशश करेंगे उनके जीवन में तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने अपनी जवानी के दिनों में कोई सुख नहीं भोगा अपने शरीर के लिए अपने परिवार के लिए सब कुछ उन्होंने कुर्बान किया इस देश के लिए समाज के लिए और उनी की कुर्बानियों की बदॉलत हम इस देश में आजाद हो पाए हैं हमारे देश में करांतिकारियों की एक धारा थी जो अहिंसा के रास्ते पे चल कर देश को आजाद कराना चाहते थे महात्मा गांदी उनके नेता थे दूसरी करांटिकारियों की एक धारा थी जो अंग्रेजों से सीधे संघर्ष करके इस देश को आज़ाद करना चाहते थे हिंसा के रास्ते से मेरा ऐसा मानना है कि एक कैंची होती है ना कैंची उसके दो हिस्से होते है ऐसे ही हमारे देश के आजादी के लड़ाई को अगर हम कैची माने तो इस कैची के दो हिस्से थे एक हिंसावादी करांतिकारी दूसरे हिंसा को मान कर काम करने वाले करांतिकारी दोनों ने मिलकर अंग्रेजों को काटा था या अंग्रे जी सामराजी को काटा था या अंग्रे जी सामराजी के तारों को काटा था दोनों का ही योगदान इस देश में बहुत महत्वपून है किसी को कम करके नहीं आखा जा सकता गांदी जी के साथ करूणों करूणों लोगों ने भी अपना जीवन दाओं पे लगाया था और उनके कहने पर अपना सारा सुख सुविदाएं परिवार छोड़कर आजादी की लड़ाई में कूद पड़े थे तो इन सारे के सारे करांतिकारियों ने कोई सपना देखा इस देश की आजादी के लिए अब आजादी के 62 साल के बाद हम उस सपने का अगर मुल्यांकन करें तो बहुत दुख और अफसोस होता है कि आजादी के 62 साल के बाद भी किसी करांतिकारी का सपना पूरा नहीं हुआ महात्मा गांदी कहते थे कि आजादी के बाद ग्राम सुराज जाएगा ग्राम राज जाएगा लेकिन नहीं आया भगत सिंग का कहना था आजादी के बाद अंग्रेजों की व्यवस्था खतम हो जाएगी लेकिन नहीं होई चंदरशेकर आजाद का कहना था कि आजादी के बाद गरीबी खतम हो जाएगी नहीं होई उधम सिंग कहा करते थे कि आजादी के बाद हर गरीब आदमी को सम्मान मिलेगा नहीं मिल पाया किसी भी क्रांतिकारी के जितने सपने उन्होंने देखे थे उसमें से किसी एक का भी हम मुल्यांकन करेंगे विशलेशन करेंगे तो पता चलेगा कि कुछ भी नहीं हुआ तो हुआ क्या फिर इस देश में अगर हम देखना चाहें तो क्रांतिकारीयों के सपने अगर पूरे नहीं हुए तो इसका माने तो आजादी अधूरी है पूरी नहीं है अगर लोकमानितिलक स्वदेशी और स्वराज्य की बात किया करते थे तो भारत की आजादी के 62 साल के बाद ना तो इस देश में स्वदेशी पन है और ना ही स्वराज्य की स्थापना हुई है अगर हमारे क्रांतिकारी पूर्ण स्वतंतरता की बात करते थे तो आजादी के बाद तो हमने कोई स्वतंत्रता नहीं प्राप्त की है स्वतंत्र अगर एक शब्द को ध्यान दें तो इसमें स्व है अपना तंत्र माने सिस्टम अपना तंत्र, अपना सिस्टम आजादी के बाद स्वतंत्रता की बात जो समझने के लिए हम कहें तो हमने तो कोई अपना सिस्टम नहीं बनाया, हम तो अंग्रेजों के सिस्टम में ही सारा का सारा काम कर रहे हैं। आपको सुनके हिरानी होगी, ताज्यूब होगा। मैं जब इस देश की व्यवस्थाओं के बारे में अध्यन और अभ्यास करता हूँ तो इतना दुख होता है कि अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को गुलाम बना कर रखने के लिए जितने तरह के कानून बनाए, जितने तरह क की नीतियां बनाई, वो सारे के सारे कानून, सारी की सारी नीतियां, जियों की तियों चल रही हैं, उनमें कोई कौमा फुल स्टॉप का भी संशोधन नहीं हुआ। उधारन दूँ आपको मैं, अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को गुलाम बना कर रखने के लिए 34,735 कानून बनाए, उनमें से एक कानून है जिसका नाम है IPC, हम उसे कहते हैं Indian Penal Court, दूसरा कानून है CPC, जिसको हम कहते हैं Civil Procedure Court, तीसरा कानून है CRPC, जिसको हम कहते हैं Criminal Proced Caesar Court, ये तीनों ही कानून अंग्रेजों के जमाने के हैं, इसमें कोई रदो बदल हमने नहीं किया है, Indian Penal Court जो है ना, वो तो नकल है Irish Penal Court का, अंग्रेजों के देश ब्रिटेन ने एक देश Ireland को गुलाम बना के रखा हुआ है, आपको मालूम है, इंग्लेंड के पास एक गुलाम बना कर, उसको ग्यारे सो साल से अपने कबजे में रखा हुआ है, Ireland अभी तक स्वतंत्र नहीं हो पाया, और Ireland की स्वतंत्रता के लिए ग्यारे सो साल से अविहान चल रहा है लेकिन वो सफल नहीं हो पा रहा है आइरलेंड को गुलाम बना कर रखने के लिए अंग्रेजों ने एक कानून बनाया आइरिश पीनल कोड दुरुभागे से उसी की फोटो कॉपी है इंडियन पीनल कोड जब मैंने आइरिश पीनल कोड की कॉपी खरी दी और इंडियन पीनल कोड तो हमें मिल जाता है दोनों को सामने रखकर अध्यन करना शुरू किया तो एक भी कॉमा फुलिस्टॉप हमारे यहां बदल नहीं है बस अंतर इतना है कि आइरिश पीनल कोड में जहां आइ का मतलब आइरलेंड है इंडियन पीनल कोड में आइ का मतलब इंडिया है बस इतना ही अंतर है कोई दूसरा अंतर नहीं मैं आपको एक ऐसी बात कहने के लिए यहां आया अंग्रेजों का एक अधिकारी हुआ करता था उसका नाम था टीबी मेकॉले करते समय मैकॉले ने एक पत्र लिखा था ब्रिटिश पार्लिमेंट के हाउस ओफ कॉमन्स को क्योंकि मैकॉले को वहीं से भेजा गया था उस पत्र में वो लिख रहा है कि मैंने भारत की नियाए व्यवस्था को आधार देने के लिए एक ऐसा कानून बना दिया है जिसके लागू होने पर भारत के किसी आदमी को नियाए नहीं मिलेगा वो खुद लिख रहा है और वो अपने ही पत्र में लिख रहा है कि इस कानून की जटिलताएं इतनी हैं कि हिंदुस्तान का साधरन आदमी तो इसको समझ ही नहीं सके गा और तीसरी बात वो लिखता है कि जिन भारत वाशियों के नियाए के लिए ये बनाया गया है उनी को ये काचनून सबसे ज़्यादा तकलीफ पैदा करेगा चौथी बात वो लिखता है कि भारत की जो पुरानी नियाए व्यवस्था कुछ हुआ करती थी उसको ये संपून जड़ से खतम कर देगा और पांचमी बात वो कहता है कि जब भारत के लोगों को नियाए नहीं मिलेगा तब हमारा राज्य भारत पर मजबूती से इस्थापित होगा आईपीसी की ड्राफ्ट करने वाला महकौले ये कह रहा है और उसकी बात आज़ादी के 62 साल के बाद हमें सच होती होई दिखाई दे रहे आईपीसी पूरा का पूरा अंग्रेजों का बनाय हुआ ड्राफ्ट है जिसके आधार पर इस देश में नियाई व्यवस्था चल रही है परिणाम जानते हैं क्या है इस नियाई व्यवस्था में साड़े तीन से चार करोड मुकदमे पैंडिंग हैं अलग-अलग अदालतों में उनके फैसले नहीं हो पा रहे है दस करोड से जादा लोग नियाई के लिए भटक रहे हैं लोवर कोर्ट में, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में दस करोड से जादा लोगों को नियाई की उम्मीद है लेकिन नियाई मिलने की दूर दूर तक कोई आशा नहीं है कारण क्या है IPC का आधारी ऐसा है कि वो नियाए नहीं दे सकता और एक गहरी बात मैं कॉले कहता है वो ये कहता है कि ये कानून लागू होने के बाद भारतवासी ये अपेक्षा करेंगे कि उनको नियाए मिले नियाए तो कहीं नहीं मिलेगा उनके मुकदमों का फैसला होगा नियाए नहीं मिलेगा मुकदमे का निप्टारा होना अलग बात है केस का डिसीजन आना एक अलग बात है केस का जज्जमेंट आना एक अलग बात है और नियाए मिलना बिलकुल अलग बात है तो वो खुद ही कह रहा है कि इससे तो नियाय मिलेगा ने अब इतनी साफ बात जिस मैकौले ने IPC के बारे में लिखी है उस IPC को हिंदुस्तान की संसदने आजादी के 62 साल के बाद भी नहीं बदला वो वैसे का वैसा ही चल रहा है यही हाल CRPC का है यही हाल CPC का है यही हाल हिंदुस्तान के एक कानून का है जिसका नाम है इंडियन पुलिस एक्ट 1860 का बना हुआ यह कानून है अंग्रे जोने यह कानून बनाया था भारत वासियों पर दमन और अत्याचार करने के लिए आज़ादी के 62 साल के बाद भी वही हो रहा है दमन और अत्याचार इस कानून में हर पुलिस अधिकारी को राइट टू ओफेंस है पिटने वाले को राइट टू डिफेंस नहीं है क्योंकि यह गुलामी के दौर का कानून है इसमें हम कोई संचोधन नहीं कर पाए 62 साल के बाद एक इंडियन सिविल सर्विसिज एक्ट है जिसमें इतना ही संचोधन हुआ है कि वो इंडियन सिविल सर्विसिज एक्ट से होकर इंडियन एड्मिनिस्ट्रेटिव एक्ट हो गया है बाकि उसमें कुछ बदला नहीं वैसे की वैसी धारा हैं वैसे के वैसे सारे बंद और उपुबंद उस कानून के हैं एक इंडियन फॉरेस्ट एक्ट है बड़ा अद्भुत कानून है साधरन आदमी लकड़ी नहीं काट सकता अगर काटे तो जेल हो जाए उसको भारत का कोई साधरन आदमी गलती से जंगल में चला जाए और कुछ लकड़ी ले आए क्या करने के लिए चूला जलाने के लिए आग जलाने के लिए रोटी बनाने के लिए साधरन आदमी जंगल से लकड़ी लाकर अगर ये काम करे तो पराद है लेकिन कोई ठेकेदार इस देश में जंगल के जंगल साफ कर दे कोई फरक नहीं पड़ता इस देश में जंगल के जंगल साफ कर हमारे देश में एक अम्रीकी कंपणी है जो ये काम करती है उसका नाम है आईटी सी पूरा नाम है इंडियन टुबेको कंपणी मूल नाम है अमेरिकन टुबेको कंपणी ये कंपणी सिग्रेट बनाती आपको मालुम है cigarette बनाने के लिए कागज लगता है कागज बनाने के लिए पेड काटने पड़ते हैं ये कंपनी हर साल हिंदूस्तान में 200 अरब cigarette बनाके बेचती है और ये कंपनी हर साल 14 करोड पेड काटती है इस कंपनी के किसी अधिकारी को को आज तक जेल नहीं हुई है फांसी पे नहीं लटकाया गया है क्यों इंडियन फॉरेस्ट एक्ट ऐसा है जिसमें सरकार के द्वारा अधिकरत ठेकेदार तो जंगल के जंगल काट सकता है लेकिन साधरन आदमी जंगल से एक लखड़ी नहीं उठा सकता आपका जो मद्यप्रदेश है ना इसके जबलपुर हाई कोट में एक मुकदमा चल रहा है मैं उस मुकदमे में एक तरह से हस्तक शेप करने वाला व्यक्ति बना हुआ हूँ वो मुकदमा बहुत इंट्रेस्टिंग है एक बूड़ी महिला है जबलपुर में रहती है उसके आरोप क्या है उसने जंगल से लकड़ी चुराई उस महिला को जब अदालत में पेश किया गया तो जज़ के सामने उसने एक ही सवाल पूछा जिसका जवाब किसी के पास नहीं है उस महिला ने ये कहा था कि मैंने लकड़ी चुराई रोटी बनाने के लिए और रोटी बनाने के लिए अगर मैं लकड़ी ना जलाऊं तो क्या दोनों हाथ जलाऊं अपने चूले में? किसी के पास जवाब ने और हमने उसकी वकालत करते हुए कोड़ के सामने कहा कि इस महिला ने दो लकड़ी चुराई है और चूले में जलाई है और दो रोटी बनाई है तो इसको जेल भीजने की आप तयारी कर रहे हैं यहां आई टी सी नाम की कमपनी हर साल 14 करोड पिड़ काट रही है उसके गिरेवान पर हाथ डालने की हिम्मत आपके अदालत में भी नहीं है क्यों पैसे वाली कमपनी है अमेरिका की कमपनी तो कानून जो बने हुए हैं वो इस हिसाब से बने हुए हैं कि साधरन आदमी को आप जितनी प्रताड़ना दे सकते हैं सादर्ण आदमी को जितना दुख दे सकते हैं दे दो, विशेश आदमी को आप छू भी नहीं सकते उस कानून की ताकत से, ऐसा Indian Forest Act है, ऐसे ही हमारे याँ Land Revenue Act है, ऐसे ही हमारे याँ Land Acquisition Act है, एक अंग्रेज आया इस देश में उसका नाम था डलहॉजी, डलहॉजी को भेजा गया British Parliament से एकी काम करने के लिए, कि भारत के किसानों के पास जितनी जमीने हैं, वो सब छीन कर, East India Company को दे दो, डलहॉजी आया, और उसने इस देश में एक कानून बनाया, उसका नाम है Land Acquisition Act, जमीन का अधिग्रहन करने का कानून, इस कानून को उसने भा होते ही भारत के करोड़ों किसानों से जमीने चीनी गई, जो जमीने किसानों की थी, वो East India Company की संपत्ती हो गई, East India Company, इंगलेंड से कोई जमीन लेकर इस देश में नहीं आई थी, लेकिन हिंदुस्तान की हजारों हेक्टेयर जमीन, East India Company के हाथ में चली गई, एक कानून के चलते हैं, डलहजी ने अपनी डायरी में लिखा है कि वो क्या करता था, गावंगावं जाता था, अदालतें लगाता था, और वहाँ एखा जाता है, कि सब लोग जमीन के अपने कागज लेके आए, कोई किसान है, उसकी 2-5-5 का जमीन है, किसी की 7-5 का जमीन है, तो किसानो को का जाता था कागज लेके आओ और ये दिखाओ के ये जमीन तुमारी है अब हिंदुस्तान में जमीन कभी भी कागजों पर लिखी नहीं जाती थी क्योंकि कागज पर लिखकर हम कोई चीज नहीं रखते इस देश में हमारे याँ वो परंपरा से होता था पिता ने अपने बेटे को जमीन ट्रांसफर की बेटे ने अपने बेटे को ट्रांसफर की बेटे ने अपने बेटे को ट्रांसफर की ऐसे हजारों साल से जमीन ट्रांसफर हुआ करती थी डलोजी ने कानून बना दिया कि जिनके पास जमीन के कागजात नहीं है जमीन उनकी नहीं है वो सारी हिंदुस्तान के करोडों किसान भूमिहीन हो गए डलहुजी के आने के पहले इस देश में एक भी किसान भूमिहीन नहीं था अंग्रेजों के रिकॉर्ड्स बताते हैं कि भारत में हर किसान के पास कम से कम 10 एकड जमीन थी डलहुजी ने आकर हिंदुस्तान के 20 करोड किसानों को भूमिहीन बना दिया सारी जमीने छीन ली और वो जमीन सरकार की हो गई अब होना क्या चाहिए था आजादी आने के बाद 1947 में ये कानून पलट जाना चाहिए था Land Acquisition Act को खतम हो जाना चाहिए था लेकिन आजादी के बाद भी ति इस देश के काले अंग्रेजों ने उस कानून को को खतम नहीं किया वो आज भी चल रहे और आज भी हमारे किसानों की जमीने चीनि जा रहे उनी जा रही हैं बस अंतर इतना है कि पहले जमीन चीन ने के लिए जो काम अंग्रेज सरकार किया करती थी अब जमीन चीनने के लिए वही काम भारत की सरकार किया करती पहले जमीन चीन कर अंग्रेजों के अधिकारी अंग्रेज सरकार को भेट किया करते थे आज हमारी सरकार हमारी जमीने चीन कर विदेशी कमपनियों को भेंट कर रही है और इस स्पेशल एकॉनमिक जोन उसी जमीनों पर बनाए जा रहे हजारों हेक्टियर जमीने चीनी जा रहे और बेदर्दी के साथ चीनी जा रहे है सरकार को लगता है कि इस गाओं की जमीन हमें ले लेनी है पड़ता है, दूसरे गाओं में जाकर रहो, विस्थापन करो, अपनी जगे से उजड जाओ, अपने गाओं से उजड जाओ, अपने परिवार से उजड जाओ, सरकार को ये जमीन चाहिए, क्या करने के लिए, इस पर शराब का कार खाना लगाना है, इस पे जुआ घर खोलना है इस पे कोई सिनेमा घर बनाना है या कोई भी काम करना है लोगों की हाँ या ना का कोई फरक नहीं कोई प्रश्ण नहीं जिनकी जमीन है उनकी हाँ और ना का कोई प्रश्ण नहीं सीधे नोटिस और नोटिस के बाद जमीन खाली करो ऐसे ही अत्याचार करके अंग्रेज जमीन चीना करते थे और जब लोग मना कर देते हैं अपनी जमीन से हटने के लिए तो पुलिस आती है, मार मार के डंडे उनको वहां से हटाती है हाथ पर उनके तोडे जाते हैं, सिर उनके फोडे जाते हैं गोलियां चलाई जाती हैं, लोगों की हत्याई की जाती है ये हमारी आँखों से हम देखते हैं आज़ादी के 62 साल में इसी देश में नंदी ग्राम होते हैं, इसी देश में सिंगूर होते हैं जहां के लोग चाहते नहीं कि हम हमारी जमीन को छोड़ें वहां गोलियां चलाकर लाठियां बरसाकर उनसे जमीने छोड़वाली जाती आपको लगता है ये देश आजाद हो गया मुझे तो नहीं लगता अंग्रेजों की सरकार ऐसा अत्याचार करती थी बरवरता करती थी ज कीमत सबसे कम लगाई जाती है फिर वही जमीने उद्योग पतियों को जब बेच दी जाती है तो उनकी कीमत सबसे ज़्यादा महंगी हो जाती है कि किसानों से जो जमीन खरी दी जाती है दस 15,000 रुपए एकड़ में वही जब उद्योग पतियों की हाथ में पहुंचती है तो पंद्रे हजार रुपए aquilo स्क्वेर फिट की जमीन हो जाती है बीच का सारा मुनाफ़ या तो उद्द्योग पती खाता है या उनका कोई दलाल खाता है या सरकारी लोक खाते है किसान के पास तो वही थोड़े से पैसे आते हैं किसानों की जमीन का भाव किसान तै नहीं करता सरकार तै करती है उनको कितना मुआवजा मिलना चाहिए ये किसानों से नहीं पूछा जाता वो सरकार तै करती है कि ऐसे हमारे देश में 34735 कानून लैंड एक्वीजिशन का हो या इंडियन पेल कोड हो या सिविल प्रोसीज़र कोड हो या कृर्मिनल प्रोसीजर कोड हो आपको तो सुन कर हिरानी होगी आप भारत के नागरिक है भारत का नागरिक हूँ इसका एक कानूनismus एंग्रेजों का तो बनाया हुआ है कि आजदी के बाद हम उसमें संशोदन नहीं कर पाए को और येही कारण है अंग्रेज्थों ने वह कानून बनाया था तो इस हिसाब से कि अंग्रेज भी इस देश के नागरिक हो सके इस हिसाब से वह कानून की ड्राफ्टिंग की गई है कि विदेश से आकर इंग्लेंड से आकर लंदन से आकर कोई आदमी भारत में रहने लगे और इतने साल तक रह ले तो वो भी भारत की नागरिकता का अधिकारी हो जाता है इसलिए उन्होंने ड्राफ्टिंग वैसी की थी आजादी के हो सकता है तो मिनिस्टर हो सकता है मिनिस्टर जो हो सकता है तो प्राइम मिनिस्टर हो सकता है जो प्राइम मिनिस्टर हो सकता है वो प्रेसिडेंट भी हो सकता है तो आजादी का मक्हौल नहीं तो क्या दुनिया के किसी देश के सम्विधान में ये व्यवस्था नहीं है आप अमेरिका में जाएं रहना शुरू कर दें आपको ग्रीन कार्ड मिल जाएगा लेकिन आप अमेरिका के राष्ट्रपती नहीं हो सकते जब तक आपका जन्म अमेरिका में नहीं हुआ हो आप कनाड़ा में जाएं कनाड़ा के सम्विधान का अध्यान करें कनाड़ा के सम्विधान के अनुसार आप कनाड़ा की नागरिकता ले सकते हैं लेकिन कनाड़ा के प्रधानमंत्री नहीं हो सकते जब तक कि आपका मूल जन्मिस्थान कनाड़ा ना हो ब्रिटेन में चले जाएए, वहां भी यही है फ्रांस में चले जाएए, जर्मनी में चले जाएए दुनिया में 200 देश हैं लगबग 2-3 देशों को छोड़कर सबी देशों में यह नियम है कि जब तक आप उस देश की धरती पर पैदा नहीं होते आप उस देश के समवैधानिक पदों पर नहीं बैठ सकते भारत में ऐसी व्यवस्था नहीं है विदेश धरती पर पैदा हुआ कोई भी आदमी भारत में आकर नागरिकता ले सकता है और इस देश के सरवच शीर समवैधानिक पदों पर बैठ सकता है आप उसे रोक नहीं सकते, कानून है, इंडियन सिटीजन्शिप एक्ट, उसमें ये व्यवस्था है, अब अंग्रेजों के जमाने की व्यवस्था है, हम वुसी को चला रहे हैं, वुसी को डो रहे हैं, 1935 में अंग्रेजों ने एक कानून बनाया था, जिसका नाम है Government of India Act, भारत को गुलाम रखने के लिए हजार साल तक उन्होंने एक व्यवस्था की थी, Government of India Act, दुर्भाग इसे Government of India Act के सारे के सारे प्रुवीजन आ जा दी के 62 साल के बाद भी इस देश में लगे हुए हैं, चल प्रुस्तान आजाद हो गया, मैं आपको एक हसी की बात कहना चाहता हूं, है वो बहुत गंभी है, आजाद हो गया तो पचास साल तक इस देश की संसद में बजट शाम को पांच बजे पेश होता था, आपको याद, 1997 तक बजट शाम को पांच बजे आता था, एक बार मैंन भारत के पूरु प्रधान मंतरी को ये प्रशन किया कि बजट शाम को पांच बज़े क्यों आता है, संसद तो सवेरे 10 बज़े चलती है, 11 बज़े चलती है, शाम को पांच बज़े बजट क्यों आता है, संसद जब खतम होने वाली होती है, तो शाम को पांच बज़े ना शुरू किया तो इस संसद में अंग्रेज बैठा करते थे तो यहां जब शाम के पांच बचते हैं तब लंदन में सबेरे के साड़े ग्यारे बचते अब लंदन में हाउस ओफ कॉमन्स और हाउस ओफ लॉड्स में बैठे हुए MPs को भारत का बजट सुनना होता था तो इसलिए यहां शाम को पांच बज़े बजट पेश किया जाता था ताकि सबेरे साड़े ग्यारे बज़े वो लोग सुन सके ठीक है 1947 के पहले यह चलता था तो हमने मान लिया 那ि सो से तालीं के बाद पचास साल तक है क्यों चलता रहा इस देश में क्यों नहीं बदला हम ने इस नियम को जब पूर प्रधानमंत्री चंद्रशेखर से मैंने कहा तो ननर का वो तो अंग्रेजों के जमाने का नियम है तो मैंने का अंग्रेजों ने ये कह दिया था कि हमारे जाने के बाद भी इसे मत बदलना हमारी अकल नहीं है हमारी बुद्धी नहीं हमको समझ नहीं है यह ब्रिटिश पार्लेमेंट को सुनाने के लिए होता था अब हमारा उनसे क्या कनेक्शन है क्या लेना देना है और जब यह बहस संसद में हुई तो किस दिन हुई हिंदुस्तान की आजादी के 50 साल का यह कुछ सब हुआ था संसद में आप याद करिए रात को बारे बजे 1997 में विशेश अद्वेशन हुआ उस समय चंद्रिशेखर नहीं यह मुद्दा उठाया और बहुत हंगामा हुआ स संसद में इस पर तब जाकर सरकार ने यह माना कि हाँ 50 साल से हम गलती कर रहे हैं और उन्होंने का कि अब इसको सुधारा जाएगा तो अगले साल 1998 से बजट सबेरे 11 बजे पेश होने लगा माने इस छोटी सी व्यवस्था को बदलने में 50 साल लगा पचास साल सोचिए हमारी आजादी का क्या अर्थ है कभी कभी मुझे बहुत अफसोस लगता है हिंदुस्तान की नियाए व्यवस्था में काम करने वाले जो एड़ुकेट्स मित्र हैं उनसे माफी मांगते हुए ये कह रहा हूँ मैं उनसे पूछता हूँ आप काला कोट पहन के अदालत में क्यों जाते हैं क्या काले के अलावा दूसरा रंग नहीं है भारत में सफेद नहीं है नीला नहीं है पीला नहीं हरा नहीं है और कोई रंगी ही नहीं है काला ही कोट पहनना है और वो भी उस देश की नियाए पाल लिकामें जहां पर ताप मान 45 डिग्री 47 डिग्री 50 डिग्री हो पचास डिग्री तो होई जाता होगा बैतूल में गर्मियों में क्योंकि बैतूल तो विधर्व के नस्दीक है विधर्व तो सबसे गरम मिला का है नाकपूर पचास डिग्री तो आराम से क्रोस कर जाता है पचास डिग्री सेंटिग्रे तापमांच जिस देश में रहता हो वहां के वकील काला कोट पहन कर बहस करें तो बहस के समय जो पसीना आता है वो और गर्मी के कारण जो पसीना आता है वो तर बतर होते जाए और उनके कोट पर पसीने से सफेद सफेद दाग पढ़ जाएं पीछे कॉलर पर और कोट को उतारते ही इतनी बद्बू आए कि कोई तीन मीटर दूर खिसक जाए लेकिन हम हैं कि कोट का रंग नहीं बदलेंगे क्योंकि ये अंग्रेजों का दिया हुआ है आपको मालूम हैं अंग्रेजों की अदालत में काला कपड़ा पहन कर नियाय पालिका के लोग बैठा करते हैं और उनके यहां स्वाभाविक है क्योंकि वहां माइनस 40 डिग्री सेंटिग्रेट तापमान होता है जीरों से नीचे भयंकर ठंड है तो भयंकर ठंड है बरफ पड़ती है साल में 6-8 महिने बरफ पड़ती है इतनी बरफ पड़ने वाले देश में जहां बहुत ठंड होती हो वहां काला कोट ही पहनना पड़ेगा क्योंकि वह गर्मी देता है उश्मा का अच्छा अवशोशक है अंदर की गर्मी को बाहर नहीं निकलने देता और बाहर से गर्मी को खीच के अंदर डालता है इसलिए ठंड वाले देश के लोग काला कोट पहन कर अधालत में बहस करें 1947 के पहले होता था समझ में आता है 1947 के बाद भी चल रहा है हमारी बार काउंसिल को इतनी समझ नहीं है क्या कि इस छोटी सी बात को ठीक कर लें बदल लें सुप्रीम कोट की बार काउंसिल है हाई कोट की बार काउंसिल है डिस्टिक कोट की बार काउंसिल है सभी बार काउंसिल मिलके एक मिनट में फैसला कर सकती है कि कल से हम ये काला कोट नहीं पहनेंगे वो तो भला हो हिंदुस्तान में कुछ लोगों का हमारे देश में पहले क्या होता था था ना अंग्रेज नया अधीश होते थे तो सिर में टोपा पहन के बैठते थे वो भी काला होता था उसमें नकली बाल होते थे पूरा टोपा लगा के अंग्रेज बैठा करते थे आजादी के बाद 40-50 साल तक टोपा लगा कर यहां बहुत सारे जज बैठते रहे हैं इस देश की अधालग और अभी तो यहां क्या विचित्रता है कि काला कोट पहन लिया उपर से काला पैंट पहन लिया बो लगा लिया सब एकदम टाइट कर दिया हवा अंदर बिलकुल न जाए और फिर मांग करते हैं कि सभी कोट में एयर कंडीशनर होना चाहिए कि यह कोट उतार के फेक दोना एयर कंडीशनर की जरूरत क्या है और उसके उपर एक गाउन और लाद लेते हैं आपने देखा है वो नीचे तक लेंगा फैलता हुआ ऐसी विचित्रता है आज़ादी के साट साल में स्टेश में दिखाई मैं कहना ये चाहता हूँ कि अंग्रेजों की गुलामी की एक भी निशानी को आज़ादी के 62 साल में हमने मिटाया नहीं सब को समहाल के रखा है सहीज कर रखा है और हर साल अपने को मूर्ख बनाने के लिए 15 अगस्त का जहणडा फैराती रहते हैं 26 जन्वरी मनाते रहते हैं। स्वतंतरता दिवस कहते हैं, स्वथंतरता का मने होता अपने तंत्र की व्यवस्था में जीना, आपका कौन सा तंत्र आपने बनाया आप सो साल से तीन सो साल से इसको तो बदलना ही पड़ेगा इसको तो खतम करना ही पड़ेगा आजादी के समय जब इस देश में बहुत सारे वकील हुए जो आजादी की लड़ाई के नेता थे आप जानते हैं मात्मा गान्दी वकील थे सरदार बल्लब भाई पटेल वकील थे हमारे देश में एक बड़े नेता लोकमानिबाल गंगाज अतिलक वकील थे लाला लाजपत राय वकील थे विपिंच अंदरपाल वकील थे सुरेदनाद बेनरजी वकील थे बड़े वकील नेता इस देश में हुए उन्होंने उस जमाने में काले कोट का वहिशकार किया अंग्रेजों की पोशाक का वहिशकार किया आपको मालूम है महात्मा गांधी अदालत में जब बहस करने के लिए खड़े होते थे एक दिन भी काला कोट नहीं पहना और उन्होंने अंग्रेजों का टोपा भी नहीं लग आया वो अपनी पगड़ी बांद कर अदालत में जाते थे बहस करने के लिए भले ही जज से जगड़ा करना पड़ और एक बार एक अंग्रेज जजने जो खपती था बहुत गांदी जी को इसके लिए सजा सुनाई थी गांदी जी ने का कि मैं सजा भुगतने को तैयार हूं लेकिन अंग्रेजी अदालत में अंग्रेजी पगड़ी नहीं पहनूंगा पहनुगा तो भारती पगड़ी पहनुगा सजा ली उन्होंने उसके लिए सजा खाई एक बार तो उनका रेजिस्ट्रेशन कैंसिल करने की नौबत तक आ गई थी लेकिन गांदी जी पीछे नही पर नहीं है उन्होंने का कि मेरी पोशाक तो यही है आपको हिंदुस्तान में रहने की तमीज नहीं है आप इस देश को छोड़कर जाइए क्योंकि इस देश की पोशाक ही यह तो मुझे लगता है कि अंग्रेजों के समय में जो भारतिय वकील थे उनमें इतनी हिम्मत थी कि अंग्रेजी पोशाकों का बहिशकार किया अंग्रेजी हैट का बहिशकार किया लेकिन आजादी के बाद के इन वकीलों का क्या हो गया ये क्यों नहीं बहिशकार करते हैं इस अंग्रेजी पोशाक का क्यों ढो रहे हैं इस परंपरा को मुझे दुख और अफसोस हिसी बात का है अंग्रेजी सारे कानून अंग्रेजी सारे नियम अंग्रेजों की सारी व्यवस्थाएं आजादी के बाद भी चल रही है कि ये अंग्रेजों के जमाने की जो व्यवस्थाइं चली आ रही है इन सबी व्यवस्थाओं को बदल दिया जाए और हम मानते हैं सच्छी आजादी और पूर्ण आजादी तभी आएगी जब अंग्रेजों की व्यवस्थाइं और अंग्रेजों के कानून बदल जाएंगे इस देश याद आ गया तो एक कानून का जिक्र करता हूं अंग्रेजों की सरकार ने कानून बनाया इस देश में आपको मालूम है उसका नाम है मोटर वहीकल एक्ट है न अंग्रेजों के समय का ये कानून अब मोटर उस जमाने में अंग्रेजों के पास हुआ करती थी हिंदुस्तानियों के पास तो मोटर होती नहीं थी तो मोटर वहीकल एक्ट की ड्राफ्टिंग करते समय अंग्रेजों ने ये व्यवस्था की कि इस मो में सजा नहीं होनी चाहिए और अगर सजा करनी ही पड़े तो कम से कम होनी चाहिए साल बर की जेल हो जाए डेड़ साल की हो जाए दो साल की हो जाए ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए उसको जो है मर्डर नहीं माना जाना चाहिए क्योंकि murder में तो चले जाएंगे आप 302 में वहां तो हो जाएगी फासी या तो हो जाएगी आजीवन कारवास तो अंग्रेजों ने motor vehicle act की drafting करते समय ये ध्यान रखा कि अंग्रेजों की motor की नीचे दब कर कुछल कर कोई भी हिंदुस्तानी मरे तो लंबी और कठोर सजा ना मिले वही व्यवस्ता आजादी के 62 साल के बाद भी चली आ रही है आज भी motor vehicle act में motor चलाते समय आपकी कार के नीचे कोई आगया मर गया तो आपको ना तो फासी होगी ना आजीवन कारवास होगा क्यों अंग्रेजों के जमाने की व्यवस्ता है परिनाम जानते हैं क्या होता है हर साल इस देश की मोटरों के नीचे आकर देड़ लाख लोग अपने प्राण गवा देते हैं और इन डेड़ लाख लोगों को कुचल देने वाले किसी भी एक व्यक्ति को आज तक फासी नहीं होई आजीवन कारवास नहीं हुआ और कई केसिस तो ऐसे हैं कि अदालत ने कुचलने वालों को बाईज़त बरी कर दिया आपको मालूम है संजीवनन्दा का केस जिसने खूब समझ बूच कर जान बूच कर अपनी मोटर दिल्ली के फुटपात पर सोई हुए आठ लोगों के उपर चड़ा दी आठों मर गए संजीवनन्दा को अदालत ने बाईज़त बरी किया था अदालत का क्या कहना था हम क्या नियाए दे सकते हैं कानून अंग्रेजों के जमाने का बनाया हुआ है तो हम वही कर सकते हैं इस कानून के आधार पर कोई फैसला नियाए तो हम दे ही नहीं सकते उसी कानून के आधार पर Sलमान खान अबी तक 6 लोगों को जिंडा मार चुका है लेकिन Sलमान खान को ना फांसी हो रही है ना आजीवन कारवास हो रहा है छुट्टा गूम रहा है थोड़े दिन बंद हो गया फिर बाहर आ गया क्योंकि इसमें बेल हो सकती है क्योंकि अंग्रेजों के जमाने में हो सकती थी क्योंकि मोटर उस समय अंग्रेजों की ही हुआ करती थी ये व्यवस्ता है हमारे देश ऐसे सेकड़ों उधारन में आपको दे सकता हूँ हमारे हिंदुस्तान में अंग्रेजों के समय के बनाए हुए कानूनों के आधार पर किसी भी भारतियों को नियाय मिल नहीं सकता और एक उधारन बताता हूं अंग्रेजों ने क्या विचित्रता की इस देश में एक कानून बना दिया इस देश में कि आप गाय को बैल को डंडे से मारोगे तो आपको जेल होगी सुनिएगा ध्यान से गाय को बैल को भैस को डंडे से मारोगे तो जेल हो जाएगी क्योंकि आप उस प्राणी के खिलाफ करूरता कर रहे ठीक है? और इसी देश में दूसरा कानूर बना दिया कि गाई को गर्दन से काटो उसका मास निकालो बाजार में बेचो तो आपको गोल्ड मैडल मिलेगा क्योंकि आप इस देश की एक्सपोर्ट इंकम बढ़ा रहे हैं गाई को डंडे से मारोगे तो जेल हो जाएगी गाई को गर्दन से काट दो आरी से रेत दो उसकी गर्दन को अलग कर दो चाहे तो हलाल करो चाहे तो जटके से कर दो कोई फरक नहीं पड़ता डंडे से मारो तो जेल में चले जाओ गर्दन से काटो तो कोई फरक ही नहीं पड़ता तो परिनाम क्या हो रहा है साड़े चार करोड कतल खाने चल रहे हैं हर साल करोडों गायों की गरदन कट रही है उनका मास हिंदुस्तान से विदेशों में बिकने के लिए जा रहा है मास का निर्यात करने वालों को गोल्ड मेडल मिल रहा है सरकार उनको सुविधाएं दे रही कि अगर आप मास के लिए कतल खाना बनाना चाहते हैं मास निर्याद करने के लिए तो कतल खाना बनाने के लिए जितना भी बैंक से लोन मिलेगा उस पे ब्याज नहीं लगेगा इंट्रेस्ट फ्री लोन मिलेगा मीट एक्सपोर्ट करने के लिए कतल खाना बनाएं तो लेकिन गाए पालन करने के लिए दूद का व्यवसाय करने के लिए आप गाए खरीदना चाहें तो कोई बैंक आपको कर्ज नहीं देगा दे दे तो मैं जो आपको हारने को तयार हूं मैं गाए का दूद बेचना चाहता हूं दूद का व्यवसाय करना चाहता हूं बैंक के सामने कर्ज मांगने जाओं तो बैंक कहेगा देशी गाए पालोगे तो कर्ज नहीं मिलेगा विदेशी पालो लेकिन उसी गाएं को काटने के लिए नियाय कंडे के लिए मास नियात करने के लिए कार्खाना बनाऊ करोड़ों रुपए का बेंक मुझे कρχज दे सकती है बिना किसी इंट्रेस्ट के और उसके बाद करज को भी सरकार माफ कर सकती है सबसीडि के रूप में ऐसे कानून है इस देश में और इन कानूनों के चलते आप कहें नियाए मिल जाए इस देश में कैसे मिलेगा नियाए तो कुछ अलग चीज़ है कानून का फैसला दूसरी अलग चीज है हमारे देश में कानून बना हुआ है चल रहा है कि बच्चे को जन्म लेने से पहले मार डालो तो गर्व उपात है जनम लेने के बाद मारोगे तो हत्तिया जनम के बाद मारोगे तो 302 का केस बनेगा और 50 हो जाएगी आज इवन कारवास हो जाए जनम के पहले मारोगे तो कोई खास बात नहीं है वो आपका medical profession है तो इसका परिणाम जानते हैं क्या है हर साल एक करोड कन्या भूरों की हत्या इस देश के डॉक्टर कर डालते हैं आने नहीं देते उनको जीवन में क्योंकि कानून ऐसा है ऐसे एक नहीं दो नहीं 34,735 कानून है सब के सब अंग्रेजों के जमाने के हैं वैसे के वैसे ही चल रहे हैं इसलिए हम मानते हैं भारत स्वाविमान के लोग मानते हैं कि आजादी अधूरी है अभी पूरी नहीं हुई है तिरंगा जंडा फैराने का नाम आजादी नहीं है जंगणमन गालेने का नाम आजादी नहीं है 15 अगस 26 जनवरी को तिरंगे जंडे के सामने खड़े होकर साफधान की मुद्रा में कुछ गालेने का नाम आजादी नहीं है क्योंकि खाली तिरंगा जंडा फेराने की बात होती वो तो 1937 में फेरा लिया था उन्ने इस देश में एक महिला हुआ करती थी भीकाजी कामा करके उन्होंने सबसे पहले तिरंगा जंडा 1937 में फेरा दिया था अगर तिरंगा जंडा फेराने से ही आज़ादी आती तो वो तो 1937 में ही आ जाती आज़ादी तो नाम है स्वतंत्र व्यवस्था का जिसमें आप गुलामी की एक एक हिकाई को एक एक निशानी को उखाड फेकते हैं उन सब चीजों को अपने समाज से हटाते हैं जिनके कारण गुलामी आई थी वो तो हम नहीं कर पाए हैं इसलिए हम मानते हैं आज़ादी अधूरी है इस अधूरी आज़ादी को पूरा करना है इसको संपून आजादी में बदलना है, स्वतंतरता में बदलना है, स्वराज में बदलना है इसके लिए भारत स्वाविमान का भयान हमने शुरू किया और हमारा ये संकल्प है कि गुलामी के दौर की हर निशानी को मिटा देना है चाहे वो इंडियन पीनल कोड हो चाहे सिविल प्रोसीजर कोड हो चाहे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड हो चाहे इंडियन पुलिस एक्ट हो इंडियन सिविल सर्विसिज एक्ट हो से के गुलामी के कानूनों को ही संसद आगे बढ़ाती जाए इसके लिए संसद नहीं बनाई है और इसके लिए चुनाव नहीं होते हैं और इसके लिए करूडों रुपए खर्च नहीं किये जाते हैं हमने हमारी व्यवस्थाओं को चलाने के लिए संसद बनाई है यह एक बा कारण के लिए इस देश में डलहौजी नाम का एक शहर है मालूम है आपको हिमाचल प्रदेश लोग वहां हनीमून मनाने के लिए जाते हैं डलहौजी नाम का सबसे कुख्यात अंग्रेज अधिकारी जिसका जिक्रवी में कर चुका हूं जिसमें सबसे ज्यादा किसानों को बरबाद किया जमीन चीनी किसानों को भूमीन बनाया उसके नाम पर इस देश में शहर बसा हुआ है लोग वहां हनीमून मनाने जाते हैं कैसे मना लेते हैं हनीमून एक ऐसे शहर में जो कुख्यात अंग्रेज अधिकारी के नाम पर बसा है शहर का नाम हम क्यों नहीं बदल पाए आजादी के 62 साल हमारे हिंदुस्तान में एक वासको डिगामा नाम का शहर है मालूम है आपको गोवा में वासको डिगामा वो पुर्टगाली व्यक्ति था जो 20 मईह 1498 को इस देश में आया जिसने हिंदुस्तान के लाखों लोगों को नाखुन खीच खीच कर ईसाई बनाया क्रिशियन बनाया जिसने लोगों को लूटा संपत्ति लूटे वासको डिगामा की अपनी डायरी में वो लिखता है कि जब मैं पहली बार हिंदुस्तान गया तो काली कट नाम के शहर को मैंने लूटा और लूट कर इतना सोना चांदी हीरा जवारा तिकठा हुआ कि उसको भरकर पुर्तगाल लाने के लिए चौदे पानी के जहाज लगे और एक पानी के जहाज में पचास से साथ मीटरिक टन सामान आता था उस जमाने तो चौदे पानी के जहाज भरके सोने, चांदी, हीरे, जवारात वो लूट ले गया उस वासको डिगामा के नाम पर हमारे देश में नगर क्यों होना चाहिए उससे भी ज़्यादा खराब बाते हैं इस देश में मुंबई में जाईए तो एक रेलवे इस्टेशन है, उसका नाम है एल फिंस्टन रोड, एल फिंस्टन नाम का एक अंग्रेज हुआ करता था, जो मुंबई का गवर्नर था, उसका एक ही काम था, किसानों से जबर जस्ती लगान वसूल करना, और उसने मुंबई प्रांत के किसानों के ऊपर लग किसानों कौ देना पड़ता था, इतना लगान लेता था वो किसाने से, आफिंस्टन, और पूरे मुंबई परांत के किसानों को बरबाद कर दिया, उस आदमी ने जिस आदमी ने बंबई के करुडॉ किसानों को बरबाद किया हो, इस आदमी के नाम पर annually मैं造 यह इल फिंस पूरेज अदिकारी था, उसका नाम था फर्ग्यूसन, वो पूना में S.S.P. बनके आया, और पूना में एक समय बहुत खराब आया था, जब प्लेग फैल गया था, महामारी आ गई थी, उसमें लाखों लोग मरते थे, उस जमाने में जब लाखों लोग पूना में रोग से म लॉरेंस नाम का एक अंग्रेज अधिकारी था दिल्ली में जिसने 1857 की क्रांती के लिए लड़ने वाले भारत के जो वीर सिपाई होते थे उन पर गोलियां चलाई थी और सैक्ड़ों भारती क्रांतिकारियों को मारा था उसने अपनी गोलियों से उसके नाम पर दिल्ली में लॉरेंस रोड बना हुआ है आजादी के 62 साल के बाद चेम्स फोर्ड नाम का एक अंग्रेज अधिकारी था पुलिस ऑफीसर था लाहोर में बरबरता किया उसने सारी हदें तोड़ दी थी उस पुलिस अधिकारी ने सैक्ड़ों निरपराद हिंदुस्तानियों को मार डाल है चेम्स फोर्ड के नाम पर इस देश की सरकारों की कहीं बिल्डिंग है जो चेम्स फोर्ड बिल्डिंग के नाम से अभी भी चलती रिपन नाम का एक अंग्रेज अधिकारी था जिसने मदरास में भयंकर लूट मार की थी रिपन के नाम से मदरास में एक बिल्डिंग है जिसमें मिनिसिपल कॉर्पोरेशन का ओफिस चलता है करजन नाम का एक अंग्रेज था जिसने भारत और भारत का बटवारा किया था हिंदू-मुसल्मान के आधार पर बंगाल में वो जब गवर्नर बनके आया करजन तो उसने बंगाल का पूरवी हिस्सा हिंदूओं को दे दिया पश्चमी हिस्सा मुसल्मानों को दे दिया हिंदू-मुसल्मान के आधार पर इस देश में पहली बार बटवारा करने वाला जो अंग्रेज था वो करजन था जिसमें पाकिस्तान की नीव 1905 में रखी थी उस करजन के नाम पर कलकत में एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है और बंगाल सरकार का मुख्य कार्याले उसी बिल्डिंग से चलता है करजन बिल्डिंग ऐसे मैं कितने नाम किना हूँ आप हमारे देश में गुलामी की निशानिया भरी पड़ी कहीं बिल्डिंगों के रूप में, कहीं सडकों के रूप में, कहीं मूर्तियों के रूप में कभी-कभी मेरा दिल जलता है आप बंबई जाए रेलवे स्टेशन पर उतर जाएए तो बंबई के रेलवे स्टेशन का नाम तो सालों साल विक्टोरिया टर्मिनस हुआ करता था वो तो भला हो महाराष्ट के कुछ राष्टवादी लोगों का जो विधान सवा में पहुँच गए और विक्टोरिया टर्मिनस को छत्र पती शिवाजी टर्मिनस बना दिया लेकिन अधूरा काम किया छत्र पती शिवाजी टर्मिनस नाम तो हो गया लेकिन वहां पर मूर्तियां सब अभी भी अंग्रेजों की लगी होई आप कभी भी चले जाएए च्छत्रपती शिवाजी टर्मिनस रेलवे स्टेशन पर गेट से बाहर निकलिये में गेट पर तो लेफ्ट और राइट में बड़ी बड़ी मूर्तियां लगी हुई हैं अंग्रेजों के समय के अधिकारियों की जिन्होंने बंबई पर महा अत्याचार किये वो सारे वहां मूर्तियों में खड़े मुस्करा रहे हमने आज़ादी के 62 साल में उन मूर्तियों को नहीं हटा पाया सरकारे मंदिर गिरा देती है इस देश में आपको मालूम है हमारे देश में सड़क को चोड़ा करने के नाम पर कोई मंदिर आ जाए कोई मस्जित आ जाए उसको तोड़ देने में सरकार को गुरेज नहीं होता है जिन अंग्रेजों ने इस देश के ऊपर सालों साल लगती है गुरद्वारे तोड़ देती है इस देश में सड़क को चोड़ा करना है नगर का सुंदर्य बढ़ाना है सुंदर्ता बढ़ाने के नाम पर यह सब कर दिया जाता है तो इतने विद्रूप लोग हस रहे हैं बंबई शहर में खड़े हुए मूर्तियों में उनको क्य लेना देना है हमारी सरकार का वो रिष्टेदार लगते हैं हमारे क्या विचित्र देश है तो यह सारी बात कहते हुए मैं अंत में यही कहना चाहता हूं कि यह जो गुलामी हमारे यां चली आ रही है आजादी के 62 साल के बाद यह बहुत भारी पड़ गई है अब इसको तो यह अवाज उठानी ही है हिंदुस्तान की राजनेतिक पार्टियां यह सवाल नहीं उठाती है मंदिर मस्जित के सवाल उठाती है अंग्रेजों की मूर्तियों को तोड़ देने का सवाल कोई पार्टी नहीं उठाती इस देश समाज को बांट देने वाले जितने प्रशन हैं वो पार्टेओं के दवारा उठाए जाते हैं देश की गुलामी को खतम कर देने वाले प्रशन कोई पार्टे नहीं उठाती तो हम लोगोंने तः किया क्ई हम भारत स्वाविमान की दरफ से ये प्रशन उठाएंगे और भारत स्वाविमान बनाने के पीछे का मुख्यो देश यही है कि अंग्रेजों के जमाने के कानून उनके जमाने के नियम उनके जमाने की व्यवस्थाएं उनके समय की गुलामी की निशानिया इन सब को मिटा देना है आज़दी तबी पूरी होगी शहीदों का सपना तबी पूरा होगा क्योंकि जिन शहीदों ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हुए अपने प्रान त्यागे हैं अगर कभी हमारे देश के वो शहीद जो इस देश में मर गए आज़दी के लिए लड़ते हुए आप सोचो लॉरेंस के खिलाफ लड़ते हुए जिन हिंदुस्तानियों ने वीर गती पाई चेम्स फूर्ड के खिलाफ लड़ते हुए जो हिंदुस्तानी शहीद हो गए हमारे देश में करजन के सामने लड़ते हुए जो हिंदुस्तानी शहीद हो गए या हमारे देश में रिपन के सामने लड़ते हुए जो हिंदुस्तानी शहीद हो गए ये सारे हिंदुस्तानियों की आत्मा अगर वापस इस देश में आ जाए और हम से सवाल करे कि जिनके सामने लड़ते हुए हम शहीद हो गए उनकी मूर्थी को तुमने ये सजा समार के क्यों रखा है तो वो तो हसेंगे विद्डूपता में वो कहेंगे या तो हम मूर्ख थे या तुम महा मूर्ख हो और अगर वो मूर्ख थे तो उनको लड़ना नहीं चाहिए था उनके खिलाफ जिनकी मूर्थियों को सजा कर हम बिठा के रखे हुए हैं उनके खिलाफ लड़े क्यों हैं ये गंभीर प्रश्ण है इसको हल करना है इसी के लिए भारस्वाई बाद एक और गुलामी की निशानी है जो बहुत दर्द देती है हमको आज़ादी के 62 साल में अंग्रेज चले गए हमने अंग्रेजियत को विदा नहीं किया इस देश से अंग्रेज तो चले गए मार के बगा दिया किसी तरह से उनसे अपने देश को छुड़वा लिया लेकिन अंग्रेजी तो जसकी तस है और जादा बढ़ गई है मैं आपको कुछ आखड़े बताना चाहता हूँ जब अंग्रेज भारत छोड़ कर गए थे 15 अगस 1947 को तो अंग्रेजों का जो आखरी अधिकारी था जिसका नाम था माउंट बेटन उसने इस देश में एक जानकारी लेने के लिए सरवेक्षन कराया कि हम अंग्रेज जब जा रहे हैं तो अंग्रेजी बोलने वाले भारत में कितने हैं अंग्रेजी पढ़ने वाले कितने हैं और अंग्रेजी सीखने वाले स्कूल सिखाने वाले स्कूल कितने हैं तो 1946 में एक जानकारी ली गई किया गया तो पता चला कि कुल जमा पूरे भारत में 347 अंग्रेजी भाषा के स्कूल थे 1946 में 347 और यह मांट बेटन ने लिखा है खुद अपने हाथ से दर्ज किया है वो कहता है कि एक प्रतिशत से बहुत कम भारतवासी हैं जो अंग्रेजी बोल सकते हैं अंग्रेजी पढ लेकिन अब आज़ादी के 62 साल के बाद हम अगर गिंती करते हैं तो पता चला कि 37 हजार से ज़्यादा अंग्रेजी स्कूल तो हमारे देश में वो हैं जो डॉन बोस को इस लेवल के हैं और गाउं गाउं गली गली जो कॉन्वेंट स्कूल खुल गया है वो तो एक लाक से इसका मतलब क्या है अंग्रेजों के जाने के बाद अंग्रेजी ज्यादा बढ़ी है इस देश में और अब अंग्रेजी बोलने वालों की संख्या भी इस देश में दो करोड से उपर है अंग्रेजी पढ़ने वालों की संख्या भी दो करोड से उपर है अब तो हम इस बात के लिए तुलना करते हैं अपनी कि हम अमेरिकन इस स्टाइल की अंग्रेजी बोल सकते हैं अमेरिकन एक्सेंट की अंग्रेजी बोल सकते हैं ब्रिटिश एक्सेंट की अंग्रेजी बोल सकते हैं उसके लिए coaching institute चलते हैं इस देश, शरम आती है मुझे ये कहते हुए, इस देश में हिंदी सिखाने वाले, संस्कृत सिखाने वाले, मराठी सिखाने वाले, कन्रण तमिल तेलुगू सिखाने वाले coaching institute नहीं देखे मैंने, ब्रिटिश एक्सेंट की अंग्रेजी सिखाने वाले coaching institute, अमेरिकन एक्सेंट की अंग्रेजी सिखाने वाले coaching institute, और हमने व्यवस्था ऐसी बनाई है, कि इस देश के सारे उच्चुपदों पर वही बैठेंगे जो अंग्रेजी जानते हैं, माने किसान, मजदूर, धोबी, लुहार, कुर्मी, धुनकर, बुनकर, जो 5447 जातियों में बटे हुए लोग हैं, वो बैठेंगे ही नहीं उच्चुपदों पर, जब तक कि वो अंग्रेजी नहीं जानते, इस से बड़ा अपमान और अत्याचार क्या हो सकता है उन हिंदुस्तानियों के उपर, जिनकी मात्र भाषा अंग्रेजी नहीं है, हमारे देश के करोणों लोगों को अंग्रेजी नहीं आती तो इसमें बुराई क्या है इंग्लेंड के करोणों लोगों को हिंदी नहीं आती तो इसमें बुराई क्या है इंग्लेंड वाले तो कभी अफसोस नहीं करते कि हमको हिंदी नहीं आती हम क्यों अफसोस करते हैं हमको अंग्रेजी नहीं आती इंग्लेंड में मुझे जानकारी नहीं है कि कोई माता पिता अपने बच्चे को इस बात के लिए पीटते हों को उसको हिंदी नहीं आती इस देश में मैं लाखों माता पिताओं को दिखा सकता हूँ जो अपने बच्चों को सिर्फ इसलिए पीटते हैं कि उनको अंग्रेजी नहीं आती माता पिता को खुद नहीं आती लेकिन बच्चों को जरूर सिखाना चाहते उसके लिए ट्यूटर लगाते हैं कॉलेज में लेके जाते हैं स्कूल में भरती कराते हैं सारे काम करते हैं उसको अंग्रेजी आनी ही चाहिए करेगा क्या सीख भी ली तो करेगा क्या तो आप कहेंगे इंग्लैंड में चला जाएगा इंग्लैंड में जाकर रहना अब सामनि-बादमी की बसकी बात नहीं है कानून इतने कड़े हो गए हैं कि जो पहले से चले गए है उनको ही निकालने की तैयारी अब चल रहे और आप 10-20 करोड़ लोगों को अंग्रेजी सिखा दो इंग्लेंड की तो हैसियत नहीं है कि उनको बुला कर अपने यहां बसा ले इनका तो सत्यानाशी हो जाएगा ना जिनको आपने अंग्रेजी सिखाई वो हिंदुस्तानियत और भारतियता से तो करोड़ों मील दूर चले जाएंगे अंग्रेजी सीखते हुए इंग्लेंड में कभी बस नहीं पाएंगे वो तो त्रिशंकू हो गए ना यहां के रहे ना वहां के रहे ना घर के रहे ना गाट के रहे बच्चों को बच्पन से हम प्रताडित करते हैं अंग्रेजी सीखने के लिए मार मार के सिखाते हैं, यही बोल, मम्मी बोल, पपा बोल, डैडी बोल, ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार बोल, क्या-क्या मूर्खता हैं सिखाते हैं बच्चों को, एक कविता सुनाते हैं हमारे बच्चे, कभी-कभी मैं घरों में जाता हूं, मैं अक्सर लोगों के घरों से परिचे होता रहता है तो किसी के भी घर में जाता हूं तो कहते हैं देख अंकल आए है कविता सुना तो कविता नहीं पोईम सुना पोईम सुना अंकल आ गए और अंकल आ गए चाचा जी नहीं है मामा जी नहीं है मौसा जी नहीं है अंकल है अंकल का मतलब क्या है यह उनको भी नहीं मालूम है तो वो बच्चे पोईम सुनाते हैं कौन सी पोईम सुनाते हैं rain rain go away come again another day little baby wants to play वो मुझे सुनाते हैं तो मैं उनको पूछता हूँ तुमको मालूम है इसका अर्थ क्या है rain rain go away बारिश बारिश तुम चली जाओ यहां पर मत आओ क्योंकि मुझे खेलना है और यह बच्चों की प्रार्थना है भगवान से अगर सुन ली तो भगवान ने अगर प्रार्थना सुन ली जो बारिश गिर रही है उसको वापस खीच लिया बुला लिया तो करोडों किसान तो भूखे मर जाएंगे इस देश में क्या मुरुखता की कविता सुना रहे है rain rain go away माने दिमाग खराब हुआ है उपर से सब खाली हो गया मैं आपको विनमरता पूरवक कहता हूँ अंग्रेजी पढ़ने वालों का सब खाली है उपर से एक मिनट भी सोचते नहीं कि क्या सिखा रहे हैं क्यों सिखा रहे हैं फिर उनको जब मैं समझाता हूँ कि इस कविता का तो अर्थी यह है कि बारिश बारिश तुम चली जाओ यहां कभी भी मत आओ हमें खेलना हैं यह इंग्लेंड में कविता गाई जाती है क्योंकि इंग्लेंड में कभी भी बारिश आती है इंग्लेंड में तीन चीज 얼마나 भरोसा नहीं वाइफ कि सुनियगा ध्यान से वाइफ पत्नी वैदर मोसम और वर्क माने नौकरी किसी दिन नौकरी चली जाती है किसी अच्छी खासी कंपनी में 20 साल से आप काम कर रहे हैं जी जान लगा दिया आपने उस कंपनी के लिए एक दिन सबेरे आपको पिंक स्लिप मिलेगी और आपको कहा जाएगा कल से मताना नौकरी इतनी अंसर्टेन है तो वाइफ पत्नी सबेरे आपकी ये शाम को किसी दूसरे की हो सकती कुछ भरोसा नहीं और लंदन में इंग्लेंड में ऐसे मैं आपको एक नहीं सैकलों नहीं हजारों लोगों की जानकरी दे सकता हूँ जिनोंने 20 भी शादियां की फिर भी 21 करने के लिए तैयार है क्योंकि 20 तो रही नहीं उनके साथ वाइफ कभी भी जाती है और वैदर मौसम कभी भी बदलता अभी भहुत तेज धूप निकली है अभी बारिश हो जाएगे तो बारिश का कुछ भरोसा नहीं और शाम को अकसर लंदन में बारिश होती है अब बच्चे खेलने के लिए बाहर निकल नहीं है तो इंग्लेंड के बच्चे ये गाएं तो समझ में आता है हिंदुस्तानी बच्चे ये का रहे हैं जहां बारिश बहुत जरूरी है हर दिन जरूरी है तीन चार महिने तो इतनी जरूरी है कि सारा देश भरपेट अन खापाता है इस बारिश की ताकत पर क्योंकि ह हमारे यान तो खेती आप जानतें साथ प्रतिशत खेती बारिश के भरोशे होती है। सिर्फ 40 प्रतिशत खेती है जिसमें पानी की व्यवस्था सरकार ने कर पाई है भरना तो सारी खेती बारिश के भरोसे है, उस देश के बच्चे ये गाने लगे हैं, रें देन गो अवे और भगवान सुनने लगे, ये रें रें गो अवे, और इस पर एक्षन लेने लगे, तो क्या होगा इस देश का, अकल से सोचो जरा, क्या सिखा रहे हो अपने बच्चों को, फिर लो बारिश बारिश तुम जल्दी आओ, ज्यादा ज्यादा आओ, और बारिश को बुलाने के लिए, पैसा देने के लिए तयार है इस देश का बच्चा, ये भारतिये कविता है, जो इस देश की जरुरुर। यह कविता आनी चाहिए अपने बच्चों को हमारे बच्चे ट्विंकल ट्विंकल निट्ले स्टार हाउ अई वंडर वाट यू आर पत्ता ही नहीं है कि ट्विंकल कौन है क्या है किसको कह रहे हैं जोनी जोनी यस पापा इटिंग शुगर नो पापा शुगर ही खिलानी है उस बच्चे को गुड नहीं खिला सकते इटिंग शुगर नो पापा गुड भी तो खिला सकते रसगुला खिला सकते जले भी खिला सकते मरती खिला सकते शुगर ही खिला रहे क्योंकि इंग्लेंड में शुगर ही बनती है रजगुल्ला बनता नहीं, गुड़ बनता नहीं, चले भी बनती नहीं सब कुछ अंग्रेजियत वाला, इस भाषा ने तो सत्या नाश कर दिया हमारा इस भाषा को ऐसे ही विदा करना है, जैसे अंग्रेजों को हमने इस देश से विदा किया है वरना इस देश का भला नहीं है और भारत स्वाइमान की तरफ से हमने ये प्रशन उठाया है और सरकार पर हम दबाव बना रहे हैं कि इस देश की साशन व्यवस्था में किसी भी व्यक्ति को जाने के लिए अंग्रेजी की अनिवारिता खतम होनी चाहिए उसके स्थान पर हिंदी, मराठी, तमिल, तेलगू, कन्नड की अनिवारिता होनी चाहिए इस देश की सभी सिक्षन व्यवस्था इंजिनिरिंग की, मेडिकल की, MBA की, BBA की सारी सिक्षन व्यवस्था मात्र भाषा, इस्थानिय भाषा में होनी चाहिए, अंग्रेजी में नहीं होनी चाहिए आप जानते हैं इसका फाइदा क्या होगा? सबसे बड़ा फाइदा हर गरीब का लड़का इस देश में IPS, ICS हो जाएगा जो अंग्रेजी नहीं जानता वो भी हो जाएगा हर गरीब का लड़का इंजीनियर, डॉक्टर हो जाएगा जो अंग्रेजी नहीं जानता वो भी हो जाएगा फिर कुछ लोग इस देश में कुतर्क देते हैं कि हमारे पार्टिक्रम को हम हिंदी में कर पाएँगे क्या हां कर पाएँगे क्योंकि हिंदी में अंग्रेजी से जादा शब्द है कमी नहीं है हमारे पास अंग्रेजी के पास तो मूल शब्द नहीं है आपको सुनकर हरानी होगी दुनिया में सबसे कम शब्दों की भाषा है वो अंग्रेजी ही है शब्दी नहीं है उनके पास इसलिए तो चाचा, मामा, ताउ, मौसा, फूपा सबको अंकल ही कहते हैं कोई शब्द ही नहीं है दूसरा चाची, मामी, मौसी, फूपी सबको अंटी ही कहते हैं और कोई शब्द नहीं है और कभी-कभी ऐसी हिरानी होती है वो कह देते हैं Father-in-law कौन से? विचित्र विचित्र सब्जित और इसका अर्थ क्या है मेरे तो समय में नहीं आता Father-in-law कानून से अब रिष्टों में कानून को घुसाओगे तो क्या होगा इस देश में? क्योंकि शब्द नहीं है ससूर, ससूरा हमारे यांटों कितने तरह के ससूर होते हैं? चया, ततूर, ससिया वो ताउ के ससूर है, मौसा ससूर है फूफा ससूर है के नहीं? फूफिया ससूर है, मौसिया ससूर है तया ससूर है कितने तरह के ससूर वहाँ एक ही है Father-in-law कितनी सास है वहाँ एक ही है मदरिल लो कुछ दम नहीं है इस भाशा मुझे तो हसी इस भाशा पर या आती है कुछ बालू भी नहीं कुछ मालून ही नहीं कहां क्या हो जाएं कभी अत्नी हसी आती है अंग्रेजी में आप चोपड़ा लिखो चोपड़ा तो इस्पेलिंग क्या है C-H-O-P-A-R-A यही स्पेलिंग है ना तो यह हो गया चोपड़ा यहाँ पे C-H है तो चा का उच्चारन हो रहा है ठीक है अब इसी उच्चारन को Chemistry में लिखो C-H-E-M-I-S-T-R-Y तो Chemistry होना चाहिए के ने अगर C-H यहाँ चोपड़ा में तो C-H Chemistry में Chemistry में जाना चाहिए और अगर C-H वहाँ का है Chemistry तो यहाँ चोपड़ा का कोपड़ा होना चाहिए नहीं होना चाहिए कुछ सिर पैर ही नहीं है इस भाशा का और अंग्रेजी के जो विशेशक है न वो खुद मानते हैं कि हमारी भाशा का सिर पैर नहीं है क्योंकि इसका मूल जो इस्थान है न वो ही ते नहीं है अभी तक कि ये Latin में से आई, कि ये French में से आई, कि ये German में से आई, कि ये किसी Italian में से, वो कहते हैं मूल पता नहीं है, खिचड़ी है सब, इसलिए इसमें इस पश्चता नहीं है, तो जिस भाषा के विशेशक के खुद कहते हों, कि हमारी भाषा का मूल इस्थान हमें मालूम नहीं, दुनिया में 200 देश हैं मात्र 14 देशों में अंग्रेजी चलती है और वो भी 14 देश वो हैं जो अंग्रेजों के गुलाम थे जो देश अंग्रेजों के गुलाम नहीं हुए वहां कहीं भी अंग्रेजी नहीं चलती फ्रांस में अंग्रेजी नहीं जर्मनी में अंग्रेजी न चीन में अंग्रेजी नहीं, रूस में अंग्रेजी नहीं, डेनमार्क में अंग्रेजी नहीं, नीदर लेंड में अंग्रेजी नहीं, इटली में अंग्रेजी नहीं, इस्पेन में अंग्रेजी नहीं, स्विडन में अंग्रेजी नहीं, स्विट्जरलेंड में नहीं, एक सो क कम से कम 86 देशों में अंग्रेजी नहीं है और जिन देशों में अंग्रेजी नहीं है वहाँ उनकी मात्र भाशा है और कई देश तो उसमें भारत के जिले के बराबर के देश है डेनमार्क है बैतूल जिले से छोटा है बैतूल की आबादी तो देनमार्क से जादा है अब इत भारत और भारत के बाहर, उसको क्यों नहीं बना सकते हैं, क्यों नहीं चला सकते हैं, जर्मनी तो हमारे राज्यों में कई राज्यों से छोटा है, मद्यप्रदेश तो जर्मनी से बढ़ा है, और जर्मनी जर्मन चला सकता है, फ्रांस मद्यप्रदेश से छोटा है, मद्यप् करना है और इसी में पढ़ाई करने है और पूरे पाठिक्रम को अगर आप भारतिय भाषाओं में बदल देंगे तो हमारे पास शब्दों की दो भंडार है कोई कमी नहीं आने वाली है तकनी की शब्दों का भी भंडार हमारे पास है इस देश में एक बहुत बड़ा संस्था ने उसका नामे केंद्रिय हिंदी संस्थान आगरा में पिछले सालों साल वो संस्थान यही मेहनत कर रहा है कि अंग्रेजी भाषा के तकनी की शब्दों को हिंदी और अन्य भाषाओं के लिए अनुबाद कर देना और उन्होंने बहुत बड़ा काम कर दिया है बस उसका उ आतुरूप और शब्द रूपों को एक दूसरे से सहियोजित करना जान लीजिए करोणों शब्द आप बना सकते हैं यह संभावना किसी दूसरी भाषा में नहीं हमारे ही पास तो भाषा की गुलामी भी हमको छोड़नी है आप बोलेंगे कहां से छूटेगी सरकार से तो छोड़वानी है सरकार आसानी से छोड़ने को तयार नहीं है सरकार में बैठे हुए लोग छोड़ने को तयार नहीं क्योंकि वो यह मानते हैं कि अंग्रेजी गई तो उनका वर् वैसे ही अंग्रेजी पढ़े लिखे लोग इस व्यवस्था को छोड़ने को तयार नहीं है उनको दबाव डाल कर या दूसरे तरीकों से उनको नीचे लाकर उनको सरेंडर करवा के ये छुड़वाना पड़ेगा इसके लिए कोई बहुत बड़ा आंदोलन करना पड़ेगा जैसा अंग्रेजों को भगाने के लिए किया गया शायद उससे बड़ा आंदोलन हमें करना पड़ेगा और आप सब इस आंदोलन की तैयारी करें हमने भारत स्वाईमान की तरफ से संकल्प ले लिया है कि दो साल के अंदर सारे देश में भारतिय भाशाओं के लिए मात्र भाशाओं के लिए इतना बड़ा आंदोलन हम खड़ा करने जा रहे हैं जितना कभी अंग्रेजों के खिलाफ इस देश में हुआ था यह हमारा संकल्प अब यह हमने संकल्प लिया है आप भी लें क्योंकि हमारा संकल्प आपका बन जाए तो हमारा काम आसान हो जाए आप अगर यह संकल्प लेते हैं तो अपने जीवन में आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अंग्रेजी और अंग्रेजियत का कम से कम इस्ते बात करें फाल्तु अंग्रेजी शब्द इस्तेमाल ना करें आपस की बात्चीत में हम बहुत बार ऐसे अंग्रेजी शब्दों का इस्तेमाल करते हैं जिनका अर्थी हमें नहीं मालूम है बोलते रहते हैं हम अंग्रेजी का एक शब्द अक्सर बोलते हैं कई-कई बार मैं भ तो वो किस तरह से बात करते हैं, ओ राजीव दिक्षित, she is my missis, मैं बहुता हूँ, really, she is your missis, तो वो थोड़े बॉखला जाते हैं, क्या बोल रहे हैं, मैं पूचता हूँ, तुमको मालूं है, missis का अर्थ क्या होता है, मालूम हैं तो बोलो, नहीं मालूं तो मत बोलो, क्या थे मिस्स का जानते हैं मिस्स शब्द का अगर इतिहास आप पढ़ेंगे इंग्लेंड में यूरोप में क्या होता है ना बिना शादी के पती पत्नी बनके साथ रहने की हजारों साल पुरानी परंपरा है जिसको लिविन रिलेशन्शिप कहते हैं यूरोप में शादी नहीं कर रहते हैं ये विचित्र परंपरा है एक के साथ हाज रह रहे हैं कल दूसरे के साथ रह रहे हैं परसों तीसरे के साथ रह रहे हैं किसी दिन चौथे के साथ किसी दिन पांच में के साथ एक एक आदमी चालीस चालीस इस्त्रियों के साथ रहता है एक एक इस्त्री चालीस हो जाती हैं समझेगा इस बात मिसिस का माने हैं धरम पत्नी को छोड़कर वो सारी महिला जिनके साथ आप रात बिता चुके हैं विस्तर पर रह चुके वो मिसिस होती हैं धरम पत्नी मिसिस नहीं होती हैं और मिस्टर इसका उल्टा है पती को छोड़कर वो सारे पुरुष मिस्टर हो जाते हैं अब हम हमारी धरम पत्नी को मिसिस बनाने में लगे रहते हैं ओij शी is your Mrs. मत बोलिए अच्छा शब्द ने बहुत खराब हमारे देश में इसके लिए बहुत सुन्दर शब्द है तो हम क्यों बोलें ये जब नहीं हो तो बोलना मजबूर ही हो सकता अपने पास तो है ना श्री मती श्री माने लक्षमी मती माने बुद्धी तो लक्षमी और बुद्धी माने लक्षमी और सरस्थी जहां एक साथ हो वो श्री मती कितना सुन्दर शब्द है तो श्री मती छोड़के Mrs. में क्यों फस गए तो माताओं बेहनों से निवेदन है कि Mr. ना कहें अपने पती को भाईयों से निवेदन है पत्तियों को Mrs. ना कहें यहां से शुरू करें और एक बहुत खराब शब्द है अंग्रेजी का मैडम बहुत खराब यह जो मैडम शब्द है यह अंग्रेजी का नहीं है मूलत है फरेंच का है यह फ्रेंच में एक शब्द होता है मा दाम, M-A मने मा, D-A-M-E दाम दाम मने होता है इस्तरी, महिला, औरत उसको दाम कहते है और एमे माने मा, माने मेरा जिसको अंग्रेजी में माई कहते हैं ना एम वाई माई उसको फ्रेंच में मा कहते हैं एमे, माने मेरा तो मामा ने मेरा दाम माने इस्तरी तो मेरी इस्तरी मेरी इस्तरी मैडम होती है और यहाँ आप हर एक किसी को कहने लगते हैं मैडम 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 मेरी आपको हाथ जोड़ कर विंती है जिसको आप मैडम कह रहे हैं पहले पूछ तो लो उसे आप पूछो और वो आपको पर्मीशन दे तब आप उसको मैडम कहो ऐसे ही किसी को मैडम कह देना बहुत खतरनाक है मत बोलिया आप उसको अंग्रेजी शब्दों का अर्थ जाने समझें फिर उसके बाद उनका उपियोग करें तो ठीक है लेकिन जब आप जानते नहीं समझते नहीं और उनका उपियोग करते हैं तो उसमें गुड़गोबर हो जाता है तो ये फाल्तू अंग्रेजी शब्द अपने जीवन में ना लाएं मैं तो आपको एक नवेदन और करूँगा क्या आप बैंक में अपना खाता खोलते हैं तो उस हस्ताक्षर हमेशा हिंदी में करें या आपकी मात्र भाषा में करें कंणड में करें, तेलगू में करें, तमिल में करें अब बैंकों ने ये सुविदा दे दी है कि आप कन्नड हस्ताक्षर करके अपना खाता खुलवा सकते हैं उसको चालू करवा सकते हैं तमिल में हस्ताक्षर करके भी कर सकते हैं भारत की बाइस भाशाओं में बैंक के खाते खोले जा सकते हैं तो फिर अब ये सुविदा है तो फिर अंग्रेजी क्यों हस्ताक्षर बदल दीजिए हस्ताक्षर कभी भी बदले जा सकते बैंक को एक application दीजिए कि मैं मेरे हस्ताक्षर का नमूना बदलना चाहता हूं अब मैं हिंदी में हस्ताक्षर करना चाहता हूं बैंक सहर्ष ये काम करेगा नहीं करेगा तो मुझे बताई कि करना पड़ेगा उनकों कि क्योंकि सम्विधान में जितनी भाषाओं को दर्जा मिल चुका है उन भाषाओं में तो काम करना हर बैंक और बीमा कंपनी की मजबूरी है तो आप बैंकों के हस्ताक्षर बदलिए आपसी बोलचाल में अंग्रेजी शब्दों का इस्तेमाल मत करिए दूसरे पर रौप ज़ाडने के लिए कभी अंग्रेजी मत बोलिए हम मैंसे कई ऐसे अधकचरे लोग हैं जो दूसरों पर रौप ज़ाडने के लिए अंग्रेजी बोलते हैं क्या जरूरत है अपना ही भाई है अपनी ही बहने है उस पर रॉप जढ़ने से क्या निकलने वाला है रॉप जढ़ना है तो ग्यान का जढ़िए चरित्र का जढ़िए भाशा का मत जढ़िए और वो भी विदेशी भाशा का तो बिलकुल रॉब मत चाड़िया अपने जीवन से हटाइए फिर धीरे-धीरे सार्वनिक जीवन से हटाइए और फिर अपने राजनेतिक जीवन से हटाइए मैं तो हिंदुस्तान के मेताओं से जब बात करता हूं तो उनसे करता हूं जो वोट मांगने जाते हो तो तो हिंदी में बात करते हो और संसद में लीडर ऑफ दा उपोजीशन की तरह से खड़े जाते हो तो गिट पिट गिट पिट अंग्रेजी चालू कर देते हो शरम नहीं आती तुमें अपने मतदाताओं से वोट मांगते समय गुजराती में बात करोगे और लीडर अफ दा उपोजीशन के रूप में लोग सवा में अंग्रेजी गिटर पिटर चालू कर दोगे कोई समझे नहीं तुमारी बात को कोई जाने नहीं जिस अंग्रेजी को दो करोड़ लोग नहीं जानते उसमें भात करना लोग सवा में जबकि आपकी टेली कास्ट हो रहे हैं ये पूरे देश में सब लोग देख रहे हैं समझना चाते हैं सुनना चाते हमारा नेता क्या ब विदेश में जाकर सयुक्त राष्ट महासवा में हिंदी में भाशन देना असान है हमारी संसद में आसान नहीं ये शरम की वाथ ये अटल जी के वाकिकों मैं कभी भूलता नहीं उन्होंने मालूम हैं सबसे पहला भाषण हिंदुस्तान की तरफ से हिंदी में दिया था संइप्तुराश्ट मासभा में जब वो गई थे उसके पहले भारत के किसी नेता ने हिंदी में नहीं बोला था उन्होंने सबसे पहले बोला वो खुद कहते हैं कि मेरे दिल का दर्द है कि मैं अपनी संसत में जब हिंदी बोलना शुरू करता हूं तो हला शुरू हो जाता है हंगामा शुरू हो जाता है यह हंगामा एक साजिश है और वो साजिश क्या है हिंदी इस्थापित न होने पाए हमेशा हिंदी अंग्रेजी की दासी बन कर रहे नौकरानी बन कर रहे अंग् नहीं तो कल और इसकी ताकत भारत स्वाविमान में से ही निकलेगी यह हमारा दूसरा बड़ा उद्देश है तीसरा उद्देश है कि भारत में अंग्रेजों के जमाने के बनाए हुए कर्व यवस्था को हम खतम करना चाहते हैं टैक्स सिस्टम को बदलना चाहते हैं आपको मालूम है हिंदुस्तान में इंकम टैक्स का कानून अंग्रेज लाए सेंट्रल एक्साइज का कानून अंग्रेज लाए सेल्स एक्स का कानून अंग्रेजों ने बनाया रोट टेक्स टोल टेक्स मुनिसिपल कॉर्पोरेशन टेक्स अंग्रेजों ने लाया यह सब टेक्स के कानून अंग्रेजों के हैं और अंग्रेजों ने यह कानून क्यों बनाए थे अंग्रेजों की संसद में बहस हुई थी इस बात पर कि भारत से जादा से जादा ध उत्पादन पर ही टेक्स लगा दो, फिर उस वस्तू को जब वो बेचे, तो बेचने पर टेक्स लगा दो, फिर बेचकर मुनाफ़ा कमाए, तो मुनाफ़े पर टेक्स लगा दो, सामान को बेचने के लिए एक गाओं से दूसरे गाओं में जाए, तो उस पर टेक्स लगा दो तो क्या हुआ उत्पादन पर लगा दिया एक्साइज ड्यूटी बेचने पर लगा दिया सेल्स टेक्स बेचकर मुनाफ़ा कमाने पर लगा दिया इंकम टेक्स एक गाउं से दूसरे गाउं में ले जाने पर मिनिसिपल कॉर्पोरेशन टेक्स या road tax या toll tax ये सारे कानून उन्होंने लगाई इस उद्देश से कि जादा से जादा loot के England लेके जाना अब अंग्रेजों के जाने के बाद वो सारे के सारे tax के कानून हमारे उपर लदे हैं और चल रहे हैं हम इस loot में क्यों हिस्सेदार बने ये loot तो बंद होनी चाहिए और इस tax को बदलना है tax system को बदलना है हम चाहते हैं कि ये सारे tax के कानून खतम हो इसके कारण देश को सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है आपको मालूम है हमारे देश में tax जितना सरकार इकठा कर पाती है उससे कई गुना ज़्यादा इस देश में tax एकठा नहीं कर पाती सरकार और वो काला धन बनके हमारी अर्थव्यवस्था में गूमता है सरकार खुद मानती है कि excise duty में जितना वो एकठा करते हैं उससे तीन चार गुना ज़्यादा इस देश में रह जाता है इसका माने tax system efficient नहीं है income tax के बारे में थोड़ा अध्यन किया तो पता चला कि इस देश की सरकार income tax में जितना कुल इकठा करती है उसका 85 प्रतिशत हिस्सा इकठा करने में खर्च हो जाता है income tax में सरकार को एक से सवा लाग करोड मिलता है और 85 हजार करोड खर्च हो जाता है कैसे खर्च होता है सरकार income tax department के लोगों की तनखा देने में जो खर्चा करती है वो एक हिंदुस्तान में income tax बचाने के लिए जो chartered accountant काम करते हैं उन पर समाज का किया हुआ खर्चा दो हिंदुस्तान में income tax के मामले में अदालतों में जब केस जाते हैं तो income tax practitioner एड़ोकेट साब की वहस करते हैं वकालत करते हैं उन पर होने वाला खर्च तीन और other miscellaneous expenditure ये चारों मैंने जोड़े तो साल का खर्च जाता है वो सब service करने वाले लोग है teacher है या दूसरे services में है सरकार उनको तनका देती है एक जब में दूसरी जब से निकाल लेती है और इस income tax के कारण corporate जो houses है उनसे जो collection आता है corporate houses से जिसको corporate tax कहते हैं जो income tax का ही भाई है उसको भी मैंने एक दिन जोड़ दिया corporate tax प्लस income tax दोनों जोड़ कर जो कुल collection है उससे कई गुना जादा collection सरकार को हो सकता है अगर सरकार ये income tax को हटा दे corporate tax को हटा दे तो कैसे एक दिन मैंने हिसाब निकाला कि income tax खतम कर दो corporate tax खतम कर दो और हर इंदुस्तानी को ये कहो कि चाय के एक प्याले के बराबर का पैसा सरकार को दान में दे दे तो मैंने उसका हिसाब निकाला चाय का एक प्याला इस समय पांच रुपए का आता है हर आदमी रोज इतना दान दे दे तो income tax और corporate tax से तीन गुना ज्यादा collection होता है तीन गुना ज्यादा और ये कैसे होता है भारत का आदमी दान देता है टैक्स नहीं देता इस देश में ऐसे बहुत लोग हैं जो दान देते हैं टैक्स नहीं देते मेरे एक मित्र हैं बंबई में रहते हैं हर दिन एक लाक रुपए दान करते हैं और दान करने के बाद खाना खाते जिस दिन वो दान नहीं करते उस दिन खाना छोड़ गएते रोज का नियम है एक लाक रुपए दान करने का लेकिन उन्होंने income tax की चोरी कराने के लिए सत्रे चार्टेड एकाउंटेंट रखे हुएं अपने भूर income tax की चोरी कराने अब मैं उनसे कहता हूँ कि आप बड़े विचितर आदमी है income tax तो भरेंगे नहीं और दान में हर दिन एक लाक रुपए देते हैं तब वो मुझे कहते हैं राजीब भाई कुपात्रों को दान नहीं दिया जाता इस देश में income tax department कुपात्र है इसलिए इसको एक पैसा नहीं दे सकता हूँ दान में कितना भी दे सकता हूँ हर आदमी की यही भावना है आप देखो इस देश का आदमी दान देने के लिए कितना उतावला है कारगिल युद्ध हुआ तो एक दिन में 480 करोड रुपए लोगों ने दान किया एक दिन उड़ी सा में चक्रवात आया लाखों करोड़ों रुपए दान दिया गुजरात में भूकम पाया इतना दान मिला कि नरेंद्र मोदी ने कहा कि मुझे अब नहीं चाहिए आप पैसा मत भेजो सरकार ने कहा कि नहीं चाहिए इतना आया अभी बिहार में बाड बीर हैं दान देना पसंद करते हैं क्योंकि उनका जो खून है जिनके वो वंशज है वो भामाशा है इसलिए दान देना पसंद करते हैं टैक्स नहीं देते क्योंकि टैक्स में जबरजस्ती सरकार इनकी जेप से निकालती है जबरजस्ती मनजूर नहीं है वो मंदिर में जा हर साल तिरुपती बालाजी का जो कुल कलेक्षन है न वो आंद्र सरकार के रेवेन्यू डिपार्टमेंट से बढ़ाए और आंद्र सरकार करज लेती है तिरुपती बालाजी से अपना बजट बनाने के लिए हाँ मैं आपको मजाक नहीं दिखर रहा हूँ तिरुपती बालाजी से करज लेके आंद्र में बजट बनता है तो मंदिर का जो दान है वो सरकार से बड़ा हो जाता है कई बार तो हमारे हाँ तिरुपती बालाजी जैसे हजारों मंदिर हैं जहां लोग दान देते हैं कई मंदिरों में तो ऐसी व्यवस्था है कि लोगों ने भगवान जी को पार्टनर बनाया हुआ है हाँ उनकी इंकम का जितना आता है पचास प्रतिशत चुपचाप मंदिर में दे आते हैं जिस देश में लोग बिना किसी अपेक्षा के मंदिरों में करोडो रुपएदान देते हूँ उस देश में आप इंकम को टेंस करें तो कलेक्शन तो होगा नहीं आप एकस्पेंडीचर को टेंस करने की सोच है तब तो कुछ बात समझ में आती है इंकम को टेक्स क्यों कर रहे हैं खतम करिए और यह income tax 1860 है हम नहीं चाहते कि यह अब हमारे देश में रहे income tax हट जाए देश बहुत अच्छा हो जाएगा इमांदार हो जाएगा भरष्टाचार खतम हो जाएगा कैसे हो जाएगा income tax department के कारण लाखों करोडों रुपए का काला धन पैदा होता है वो काला धन इस देश में अर्थव्यवस्था को भी नुकसान करता है और बेईमानी बढ़ता है 36 लाख करोडों रुपए का काला धन है हमारी economy में income tax के कारण ये धन को हम सफेद बनाना चाहते हैं सफेद बनाके इस देश की अर्थव्यवस्था में लगाना चाहते हैं फिर आप बोलेंगे देश चलाने के लिए पैसे कहां से आएंगे उसके लिए हमने हिसाब निकाला है कि भारत के लोग बैंकों के द्वारा जो हर दिन transaction करते हैं चेक और ड्राफ्ट से वो एक दिन का transaction एक लाख पच्चीस हजार करोडों रुपए का है एक दिन का साल भर का transaction करीब 400 लाख करोडों रुपए का है इस transaction पर आप एक परसेंट टैक्स लगा दें 400 लाख करोडों रुपए के transaction पर एक परसेंट टैक्स लगा दें तो इंकम टैक्स से जादा हो जाता है दो परसेंट लगा दें तो सरकार के टोटल टैक्स कलेक्शन से डबल हो जाता है तीन परसेंट लगा दें तो सरकार सोच नहीं सकती उतना हो जाता है और फिर हमारे देश में कुछ transaction ऐसा होता है जो cash में होता है वो cash transaction को भी अगर आप बेंक के थू कराने लगें अगर आप income tax अटा देंगे तो सारे cash transaction बेंक के थू हो जाएंगे किसी को डर नहीं है खर्चा करने में फिर तो वो transaction भी अगर आप इसमें ले आएं और वो पूरे transaction के 2% पे tax लगा दें आप तो एक साल का tax collection 18 लाख करोड रुपए से उपर है जबकि अब ही हमारा कुल tax collection 6 लाख करोड का है तीन लाख तीन गुना जादा tax हम इकठा कर सकते हैं सब tax हटा दो हर आदमी सुखी हो जाएगा इस देश हर आदमी इमांदार हो जाएगा सिर्फ 2% transaction tax लगाओ और transaction tax लाख करने के लिए बैंकों को authorities दे दो कि बैंक लाख करके आपको देंगे और cash transaction tax लाख करने के लिए दुकानदारों को आप authority दे दो वो cash का लाख करके देदेगे कोई problem ही नहीं दुनिया में जो देशों में एक या दो tax है न वही देश इस समय सबसे ज़्यादा अमीर हैं करोड़पती हैं अरगपती और जिन देशों में सबसे ज़्यादा tax हैं वो गरीब हैं भुक्मरी के शिकार हैं बेइमानी ब्रष्टाचार वहां सबसे ज़्याद तो इस बेइमानी ब्रष्टाचार का permanent solution हम चाहते हैं tax system में change होना और इसी तरह से हम एक व्यवस्था चाहते हैं इस देश में वो ये कि अंग्रेजों के समय से जो ये tax लगाए गए उनका loot अंग्रेज करके ले गए अंग्रेजों के बाद ये जो tax लगाए गए इनकी loot काल flexirecom होने कर लीं है गोरे अंग्रेजों ने लुटा वो तो बाहर से आये काल अंग्रेजों ने लुटा जो हमारे यी देश मैं से निकले और व्यवस्थाओं में जाकर बैठ गए लूट तो दोनों ही लूट है अंग्रेज कर लेगा वो धन उन्होंगे इंग्लेंड में जमा कर रखा है खाले अंग्रेजों ने जो लूटा वो धन सुट्जर लेंड में जमा कर रखा है ये दोनों ही धन हमें वापस चाहिए तो आप बोलेंगे अंग्रेजों ने जो धन में से गया माउंट पेटन इसके बीच के जितने भी अंग्रेज लूट कर ले गए धन संपत्ति उसका पूरा हिसाब निकाला वो करीब करीब 300 लाख करोड़ रुपए है कि उसमें कोहिनूर हीरा भी शामिल है यह धन वो यहां से ले गए आप बोलेंगे यह वापस आ सकता है बिल्कुल आ सकता है आप में हिम्मत होनी चाहिए यह पैसा वापस आ सकता है कैसे आ सकता है अंग्रेजों ने सारे अंतर राश्वी कानूनों का उल्लंगहन करके इस देश को लूटा था और उन्हीं अंतर राश्वी कानूनों का हवाला देते हुए अंग्रेजों के खिलाफ हम मुकद्मा कर सकते हैं और अंतर राश्वी अदालत में उनको नंगा कर सकते हैं और उनसे यह पूरा पैसा बसुल सकता हमारी तो कोशिश यह है परंपुज नहीं स्वामी जी के साथ साथ मेरी इस विशे पे बहुत वारता हुई है मैंने स्वामी जी से निवेदन किया था कि दुनिया में पचास देश हैं जिनको अंग्रेजों ने लूटा आप इन सभी देशों को एक कर दो यह सब अफरीका के देश हैं एशिया के देश हैं इनको एक साथ इकठा कर दो सब मिलके मुकदमा करेंगे अंग्रेजों के खिलाव और सब अपनी अपनी लूट की रकम इन से मांग लो और अंतराश्वी कानून के हिसाब से उनको देनी पड़ेगी क्योंकि वो उसे डिस्प्रूव नहीं कर सकते इतने प्रमान इतने दस्ता देज अभी हमारे पास हैं कि हम उनको अदालत में नंगा कर देंगे और अदालत में फैसला दे दिया कि ब्याज के साथ ये पैसा वापस कर दो तो इंग्लेंड बिक जाएगा पूरा भिकारी हो जाएगा हम चाहते हैं ये पैसा वापस आए इसके लिए थोड़ी ताकत चाहिए अंतर राष्ट्री ये जो जगत है इसमें हमारी हैसियत बढ़ानी पड़ेगी दूसरे देशों को साथ में लेना पड़ेगा फिर ये काम हम करा सकते दूसरा काम क्या करना है अंग्रेजों के जाने क सब्सक्राइबाद जो आजादी के दौर में लोगों ने लूटा इस देश को नेताओं ने अधिकारियों ने इनको जिनको हम काला अंग्रेज कहते हैं ये धन स्विट्जर लेंड में जमा है और ये धन करीब करीब 110 लाक करोड़ रुपए हैं गोरे अंग्रेजों ने 200 सा साल में 110 लाक करोरो नूट लिया और ये 110 लाक करोडर सुटजरेंड में और दूसरे देशों के बैंकों मे जमाらे इसंध। को भी हम वापस लाना चाहते और इसके लिए हमारे पास कुछ रास्ते हैं उन में से एक रास्ता है सुप्रीम कोट एक रास्ता है हमारी संसद और एक रास्ता है अंतराश्ट्री अदालत और चौथा रास्ता है दादागिरी स्विर्जर लेंड से थोड़ी सी दादागिरी हम करें वो सारा पैसा हमको दे देगा क्योंकि अमेरिका ने अभी ऐसा किया अमेरिका में एक राश्ट्र पती है बराको मामा वो जीत के आया जीत के आने के बाद उसने नोटिस दे दिया स्विर्जर लेंड की सरकार को और थू युनाइटेड नैशन संयुक्त राश्ट्र संग की तरफ से नोटिस भिजवा दिया और उसमें पंद्र दिन का समय दिया कि पंद्र दिन के अंदर अमेरिका का जितना पैसा सुट्जर लेंड के बैंक हातों में हैं यह बता दिया जाए और इस पैसे को अमेरिका को वापस दे दिया जाए नहीं तो सुट्जर लेंड के खिलाफ कारिवाही होगी और संयुक्त राश्ट में भी होगी अंतराश्वी अदालत में होगी सुट्जर लेंड की सरकार परिशान हो गई पंद्र दिन में उन्होंने अमेरिका का चार सो सत्तर अरब डॉलर वापस दे दिया पंद्र दिन में दे दिया अब बराक ओबामा ये कर सकता है तो हिंदुस्तान क्यों नहीं कर सकते हम भी कर सकते हमारे पास तो कानूनी रास्ता भी है कानूनी रास्ता क्या है हम सुप्रीम कोट में एक मुकदमा दाखिल करें और उसमें ये कहें कि आजादी के बाद इतने गोटाले हुए हैं आपको मालूम है एक गोटाला हुआ था इस देश में यूरिया गोटाला याद है आपको नरसिमाराओ जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उसमें 133 करोड रुपए का पेमेंट किया गया यूरिया का एक दाना भी नहीं आया इस देश यही था ना उसकी जाँच हुई सीबी आई की तो पता चला 133 करोड सुर्जर लेंड में जमा हो गया किसके खाते में जमा हो गया नरसिमाराओ के बेटे के खाते में जमा हुआ था यह पैसा उनके बेटे के खाते तो सीबी आई ने बेटे को रेट किय उसको पकड़ा गया तो उसने कबूल किया कि हां उसके खाते में हैं तो सुप्रीम कोट ने तुरंद फैसला दिया और कहा कि यह जो धन है वो नरसिम्मा राओ के बेटे का नहीं है भारत देश के लोगों के करोडों की खून-पसीने की कमाई का है वो देश का पैसा है राश् ने एक टीम बनाई थे वो अधिकारी इस फैसले को लेकर सुट्जलेंड गए सुट्जलेंड की सरकार ने 133 करोडों रुपए वापस किया भारत के खजाने में आकर वो फिर से जमा हुआ मेरा यह कहना है कि अगर यूरिया घोटाले का पैसा सुट्जलेंड से वापस आ ग सकता है तोप गोटाले का सकता है बोफॉर्स का सकता है चैक पिस्टल गोटाले का सकता है आजादी के बाद हजारों हजारों जो गोटाले हुए सबका पैसा सकता है बस इसको सुप्रीम कोट के सामने कहने की जरूरत है और दम के साथ कहने की जरूरत है प्रमान के साथ कहने की जरूरत है क्यों नहीं मानेगा सूप्रीम कोट कानून हमारे देश ए तो हम सूप्रीम कोट में जाकर इसको राश्प्री संपती गोशित करा सकते हैं यह पैसा आ सकता है सुझे लेंड्स राश्वी अदालत में मुकदमा करें तो भी ये पैसा वापस आ सकता है और कई देशों को एकठा करके सुट्जर्लेंड से बात करें तो भी ये पैसा आ सकता है माने 110 लाक करोड़ ये हमें वापस लाना है इसके लिए भारत स्वाविमान का अभियान है और एक बार हम ये वापस ले आए तो हमारा आत्म विश्वास इतना बढ़ जाएगा कि लंदन से तीन सो लाख करोड़ लाना आसान हो जाएगा अंग्लेंड के लोग यह कह सकते हैं जी हमारे पास अब नहीं है तो ठीक है तुमारे पास नहीं है तो हम दूसरे तरीके से इसको बसूल सकते हैं आप बोलेंगे कैसे बसूल सकते हैं इंग्लेंड की जितनी कमपनिया भारत में काम कर रही हैं सबकी संपत्ती को एक मिनट में जब्त करेंगे जाओ यहां सब यह तो सब भारत का ऐसे बसूला जा सकते हैं और इंग्लेंड की कमपनिया दुनिया के पचास देशों में काम कर रही हैं उनको साथ में लेके वहां यह करवाया जा सकता है कि तुम भी यही करो अगर उनके पास देने को पैसा नहीं है तो इस तरीके से निकालो और नहीं तो वर्डबेंक और आएमफ में इंग्लेंड का हिस्सा जो पड़ा हुआ है उनका जो कोश है उसमें से ले सकते हैं तरीके बहुत हैं हिम्मत चाहिए थोड़ा साहस चाहिए एक बार हिम्मती और साहसी लोग इस देश की सत्ता व्यवस्था में आ जाएं सीर्ष व्यवस्था में आ जाएं तो हर असम्भव काम संभव हो सकता है मेरा ऐसा मानना है दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं होता हर काम संभव होता है करने वाले में संकल्प कितना बड़ा है मेहत तो इस बात का होता है कल तक दुनिया में हमें ऐसा लगता था कि यह तो हो ही नहीं सकता जैसे अमेरिका में कोई काला आदमी राश्ट्रपती बन ही नहीं सकता कोई मानने को तैयार नहीं था अभी बन गया पूर्वी जर्मनी और पस्ष्चिमी जर्मनी कभी एक हो ही नहीं सकता अभी दोनों एक हो गए लिवाख संग जैसा देश जो महा राष्ट्र था वो खंड-खंड तूती ही नहीं सकता तूट गया अमेरिका जैसा देश जो दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक महाशक्ती था दिवालिया हो नहीं सकता हो गया अमेरिका के बड़े-बड़े बैंक, लेहमन ब्रदर, सिटी कॉर्प, एन्जेट, ग्रिंडलेज, स्टेंडर्ड, चार्टिट, देखते देखते दिवालिया हो गए लोगों के सामने जो कोई सोच नहीं सकता था, यूरोप कभी मंदी में आही नहीं सकता, आ गया, तो जब हम दुनिया में बहुत सारी असंभव कल्पनाएं करते हैं और वो हो जाती है, तो ये कल्पना भी आज असंभव लगती है, कल हो सकती है, बस महत्तु की बात है कि करने वालों का संकल् भारत स्वायुमान अभ्यान इसी काम के लिए हमने शुरू किया है, और हमारा सपना है कि 110 लाग करोड स्विस बैंकों से वापस आ जाए, 300 लाग करोड इंग्लेंड से वापस आ जाए, 410 लाग करोड की रकम इतनी बड़ी है कि इस रकम को हम हिंदुस्तान पे लुटा दे एक-एक हिंदुस्तानी को बांट दें, तो एक-एक हिंदुस्तानी के पास कम से कम, कम से कम, 4 से 5 करोड रुपए से जादा आ जाएगा लुटा दें अगर हम उसरा कम को, और अगर नहीं लुटाएं और हिसाब से खर्चा करें, गाउं का विकास करें, तैसीलों का विकास करें, इस तरह से खर्चा करें, तो 50 लाग करोड में ही सारा देश खड़ा हो जाएगा इस से जादा का खर्चा ही नहीं हर गाओं में पीने का पानी हो हर गाओं में बिजली हो 24 गंटे बिजली हो हर गाओं में स्कूल हो हर गाओं में हॉस्पिटल हो हर गाओं में डॉक्टर हो हर गाओं के गरीब से गरीब बच्चे को पढ़ाई की व्यवस्ता हो चिकित्सा स्वास्त की व्यवस्ता हो अगर इस हिसाब से खर्चा करें तो मात्र 50 लाग करोड चाहिए सारे गाउं खड़े हो जाएंगे और रकम तो इतनी बड़ी है हमारे पास कि फिर क्या करेंगे फिर बागी पैसे का सोना करीद लेंगे मिंद रगण रगण के सडकों पर भिछाएंगे सबसटं के सोने की बनाइगे जूर्थ काल में यह देश सोब ने की चिडिया था भविश्व में भी बनाइगे वर्तमान ठीक हो जाए तो यह करेंगा आप ये कहेंगे ये शेख्चिल्ली के सपने हैं ये शेख्चिल्ली के सपने नहीं हैं मैं आपको विनम्रता पूर्वक ये कहना चाहता हूं कि हर हकीकत शुरू में एक सपना होती है और जब करने वाले लग जाते हैं तो वो हकीकत होजाथी आज से डेड़ सो पॉने दो सो साल पहले नाना साहब पेशवा ने जब सपना देखा कि मैं देश को आजादी दिला कर रहूंगा तब लोग उनसे कहते थे ये शेक चिल्ली के सपने क्यों देख रहे हो क्योंकि आजादी के लिए कोई तयार नहीं था जब नाना साहब पेशवा आजादी का सपना देख सकते हैं उस दोर में जब हिंदुस्तानी कोई मुह नहीं खोल सकता था सड़क पर निकल कर तो हम तो ये सपना आप देखी सकते हैं क्योंकि हम तो उनसे ज़्यादा बहतर इस्तिती में है और मैं मानता हूं कि हर बड़े आदमी ने पहले सपना देखा है फिर उसको हकीकत में बदलने के लिए संकल्ब किया है और फिर संकल्ब के रास्ते पर चलने के लिए करूरों लो सपना देख रहा है देश को बैववशाली बनाने का संपत्ति बान बनाने का देश की गरीबी भुक्मरी बेरोजगारी दूर करने का मिटाने का सपना देख रहा है देश की अंग्रेजियत को को खतम करने का व्यवस्थाओं को स्वदेशी बनाने का सिख्षा में परिवर्तन करने का कर व्यवस्था में परिवर्तन करने का कानून व्यवस्था में परिवर्तन करने का प्रसाशन व्यवस्था में परवरतन करने का हम सपना देख रहें और हम इकठ्य हो रहे हैं इस एक सपने के आधार पर फिर हम सब मिलकर प्रयास करेंगे प्रयास करेंगे तो कन को यह हकीकत में बदल जाएगा कई बार होता है कच्रा आ जाता है कूड़ा आ जाता है फिर हम घर की सफाई शुरू करते हैं एक कोने से सफाई शुरू करते हैं थोड़ी दिन में पूरा घर साफ हो जाता है वैसी ही कुछ इस्थति है कि यह तूटा फूटा भारत कमजोर सा भारत अंग्रेजियत में डूबा हुआ भारत गरीबी भुक्मरी बेरोजगारी में डूबा हुआ भारत अच्छा नहीं दिखने वाला भारत आज ऐसा है हम प्रयास करेंगे इसके किसी एक कोने को ठीक करेंगे धीरे-धीर पूरा भारत ठीक हो जाएगा वैसे ही है जैसे अपने घर का होता है तो मुझे इसमें कोई असंभावना नहीं लगती मुझे मुझे तो पूरी Texas बारत संगठन अभी छे महिने पहले बना और छे महिने में hी ढाई लाक लोग इसमें आ गए इतनी तेजी के साथ तो कोई संगठन नहीं बढ़ा है इस देश में छे महीने में ड़ाई लाख लोग आ गए और हमें अनुमाने के अगले छे महीने में ग्यारे लाख हो जाएंगे और चार-पांच साल में पांच करोड से ज़्यादा हो जाएंगे जिस तेजी के साथ लोग इसमें जुड़ रहे हैं हम बहुत आश्वस्त हैं कि हम ये काम कर पाएंगे और ये काम कराने के लिए राजनेताओं को, संसत को, राजनेतिक व्यवस्था को दबाओ में लाना है और ये सारी व्यवस्था उस दिन दबाओ में आ जाएगी जिस दिन हमारे पास उनसे ज्यादा लोग हो जाएंगे राजनेतिक दलों के पास चार करोड लोग है और वो देश पर साशन कर रहे हैं जिस दिन हमारे पास पांच करोड लोग हो जाएंगे हम चाहेंगे वो इस देश पर साशन करेगा हम जिसको चाहेंगे वो इस देश में प्रभान मंत्री बनेगा हम जिसको चाहेंगे वो इस देश में राश्ट्रपती होगा जिस दिन पांच करोड हमारे पास हो जाए क्यों क्योंकि परजात अंत्र में सिर गिने जाते हैं धील किसके पास है वही देखा जाता है नंबर गेम है ये तो 51 परसेंट किसके पास हैं उसकी जीत है और उसकी चलती है उनके पास 4 करोड हम लाएंगे पांच करोड अब 115 करोड में 5 करोड नहीं मिलेंगे बहुत आसानी से मिलेंगे जब बैतूल जैसे शहर में हमें इतनी जल्दी इतने सारे लोग मिल गए मेंबर्शिप में छोटा सा शहर छोटा सा जिला तो भारत में तो कितना बड़ा लाका है हम यह करेंगे यही हमारा संकल्ब और यह संकल्ब के साथ हम सपना देख रहें आप से मैं निवेदन करने आया कि हमारे संकल्ब की पूर्ती में आप सब मदद करें तो आप बोलेंगे हम क्या मदद कर सकते हैं आप बहुत बड़ी मदद कर सकते हैं आप हमारी शक्ति बन सकते हैं कि आप हमारे हाथ बन सकते हैं कैसे आप हमारे संगठन में आ जाए शामिल हो जाए ये संगठन का उद्देश क्या है मैंने बता दिया व्यवस्था परिवर्तन हमने तै किया है कि अपने लिए हमें सत्ता नहीं चाहिए सिंगहासन नहीं चाहिए लेकिन हमने दूसरा संकल्प लिया है कि सत्ता और सिंगहासनों पर जो बैठे हुए हैं इनको तो ठीक और दुरुस्थम करके ही माने भारत स्वाविमान कभी चुनाव नहीं लड़ेगा लेकिन चुनाव लड़ने वालों की नाक में नकेल डालकर उनको मत्येगा ये जरूर क करेगा है ये हमारा तैग है तो आप हमारी शक्ति बनिए इस संग्टन में शामिल हो जाएए बहुत आसान तरीका है एक फॉर्म हमारे संग्टन का है वो भर दीजे उसमें नाम पता फोन नंबर आपका हमारे पास आ जाएगा कुछ नियूनतम शुल्क है वो दे दीजे हमा आप संग्टन में शामिल हो जाएंगे तो आपकी ट्रेनिंग होगी कुछ ट्रेनिंग आपकी हरिद्वार में होगी कुछ ट्रेनिंग यहीं पर होगी जब आप हरिद्वार जाएंगे तो स्वामी जी आपको ट्रेनिंग देंगे यहां ट्रेनिंग होगी तो मैं आऊंगा या कोई और पद्यादिकारी आएगा तो दोनों तरह से आपको ट्रेंड करेंगे और जो नौ विशय हमारे हैं इन नौ विशयों पर आपको इतनी अच्छी ट्रेनिंग देंगे कि आप गाउं गाउं जाकर इन सब बातों को विस्तार के साथ लोगों को समझा सकेंगे और कन् इंत्रता दिलाएगी स्वराज्यकी स्थापना कराएगी यह हमें करना है और इसके लिए लक्ष तैकिया है पांच साल ज्यादा नहीं पांच साल 1914 तक हमें हमारे लक्ष की पूरती करनी है ऐसा नहीं कि इसको अनंत काल तक चलाना है और उम्मीद है कि यह सौरी दोहजार कि तेजी से हम बढ़ रहे हैं और भारत में हम बढ़ रहे हैं यह तो एक बात है भारत के बाहर और तेजी से बढ़ रहे हैं भारत के बाहर जो विदेशी जिनको हम एनराइज कहते हैं नॉन रिजिन इंडियन उनकी संख्याभी चार करोड़ है अभी दो करोड एनराइज हैं दो करोड पी आईयोज हैं पी आईयोज माने परसन ओफ इंडियन ओरीजिन दो करोड हैं और एनराइज दो करोड चार करोड हैं और इनकी ताकत तो आप जानते हैं लक्ष्मी नराइन मित्तल इतनी बड़ी ताकत है कि हिंदुस्तान की कितनी कंपणि सबीर भाटिया का नाम सुना आपने जिसने सारी दुनिया को इमेल करने का तंत्र उपलब्द करा दिया वह भारत स्वाइमान के मेंबर है ऐसे भारत के बाहर जो ताकतवर और लोग हैं जिनको हम एनराइज और पियाईओ कहते हैं जिनका एक फोन खड़क जाए तो प्रधानमंत्री कारियाले उपर नीचे होने लगता है वो लोग अब हमारी ताकत बन रहे हैं और बन ही नहीं रहे हैं जो हम चाहते हैं उससे जादा करके दे रहे हैं इंग्लेंड म में करीब 700 एकड़ का पूरा टापू खरीद के भारत स्वाविमान को दान में देगी हैं कि 700 एकड़ का पूरा टापू कि समुद्र के बीच में इंग्लेंड के लोगों ने कर दिया अमेरिका में हुस्टन में कुछ भारतवासी इकठे हो गए हैं उन्होंने हजारों जमीन ले ली भारत स्वाविमान के लिए अफ्रीका में भारतवासी खड़े हो रहे हैं नाइजिरिया में सोमालिया में एथियोपिया में रुडेशिया में जिंबॉब्बे में इन सब देशों में भारतवासी हैं वो खड़े हो रहे हैं और हजारों हजारों हेक्टेर जम वाम हमारा चल रहा है तो इसलिए उम्मीद है भारत के बाहर जो लोग रहते हैं वो हमसे यही कहते हैं कि आपको हम दूद मांगोंगे तो खीर देंगे खीर मांगोंगे रबड़ी देंगे क्योंकि आप जो करने की बात कह रहे हो वो 62 साल में किसी कि ने कहा नहीं और करने का तु प्रयास किया ले 62 साल आजादी के इस देश में हुए एक संगठन बना था जै प्रकाश जी का जिसने व्यवस्था परिवर्तन की बात कही थी लेकिन दुर्भाग इस देश का ये था कि धाई तीन साल में वो जितनी तेजी से बड़ा उत्ती तेजी से खतम भी हो गया उसके अलावा कोई संगठन नहीं कोई संस्था नहीं जिसने व्यवस्था परिवर्तन की बात कियो गांदी जी बात करते थे आजादी के पहले आजादी के बात नहीं तो आजादी के बाद अगर लो कि हम ये कर पाएंगे बाहर भारत में भारत से बाहर रहने वाले जो भारतवासी है ना उनका दिल आप से ज़्यादा धड़कता इस देश के लिए वो बोलते हैं कि आप बताइए करना क्या है हमने एक योजना बनाई है और भारत के बाहर रहने वाले भारतवासियों से उस पर बात कर रहे हैं एक एक भारतवासी जैसे एलएन मिट्तल है सबीर भाटिया है एक्स वाई जेड इनको हम कह रहे हैं कि आप सो सो दो दो सो तीन-तीन सो गाओं को गौद ले लो हजार गाओं को गोद ले लो आपकी capacity के हिसाब से और इन हजार गाओं को एक एक व्यक्ति गोद लेके इनको खड़ा कर दे इनकी व्यवस्थाओं को ठीक कर दे गरीबी भुकमरी बेकारी रोजगार की व्यवस्थाओं को ठीक कर दे तो बिना सरकार की मदद के ही देश हैं आपको सुनके रहानी होगी हर दिन 500 इमेल आते हैं भारत स्वाइबान के नाम से विदेशों से 500 और मैं उनको छाटने में ही व्यस्त रहता हूं कि किसको क्या जवाब देना सब इमेल में एक ही बात है आप बोलो करना क्या है सौगाओं मेरी तरफ से कोई कहता हजार गाओं मेरी तरफ से कोई कहता जवरी 2000 दस तक उसके बाद यह सारी चीज़ें बहुत तेजी से होने की तैयारी में हैं तो हम तो उम्मीद बहुत आशा बहुत लेके कि इस काम में चल रहे हैं 200 प्रतिशत मुझे उम्मीद है आशा है कि यह काम होने वाला है आपके सामने में यही कहने आया हूं कि काम तो यह होने वाला है अब आप निमित बने तो भविश्य आपको इतिहास में याद रखेगा काम तो होने वाला है कि आप निमित नहीं बनेंगे तो इतिहास आपको वैसे याद रखेगा जैसे मीर जाफर को याद करते हैं अमी चंदर जह चंद को याद करते और आप निमित बन गए तो भविश्य का इतिहास आपको ऐसे याद करेगा जैसे भगत सींग को उदम सींग को चंदर शेकर को सुभाष चंद्र बोस को तांते अंटोपे को हम याद करते हैं और यह होना क्यों है क्योंकि इश्वर की कोई योजना है यह हमारी नहीं हम तो मानते ही नहीं कि हम में कोई अकल और बुद्धी है हम तो मानते हैं कि वो उपर वाला है जो हमको अकल दे रहा है ऐसे करो ऐसे करो ऐसे बोलो इस रास्ते पर चलो नहीने विचार आते हैं नहीनी की बातें दिमाग में आती हैं वो मैं मानता हूं कि इश्वर की कोई योजना है शायद इश्वर कुछ हमसे करवाना चाहता है या पुराने समय में हम लोग कहीं कुछ करने की तैयारी में लगे हुए लोग थे जो काम नहीं पूरा होने पाने पर मर गए सहद शहीद हो गए स्वरगवासी हो गए अब वो बचे हुए काम को पूरा करने के लिए फिर इकठे हो गए ऐसे ही लगता है मुझे मुझे ऐसा लग रहा है कि भारत स्वाविमान में एक-एक कार्य करता एक-एक सदस्य जो शामिल हो रहा है ये भूत काल की कोई शहीद आत्मा है जो कोई अधूरे काम को पूरा करने के लिए फिर आई हर बार मुझे ऐसा ही लगता है ति 5 वरना कहां कहां एक दूसरे से बिलकूल अंजान भिन प्रकरती के लोग सब एकसाति कट्टे हो रहें करोड़्पति भी हो रहें रोड्पती भी हो रहें सब एकसात् Это मिलके आ योग कर रहे हैं प्राणायाम कर रहे हैं करवा रहे हैं तो शायद इश्वर की कोई योजना है और भारत माता का कुछ अच्छा होने जा रहा है वो इश्वर की योजना है वही करवा रहा है हमें तो उसने निमित्त बना दिया है और आप अगर अपने को यह मान के चलते हैं कि आप इस योजना में निमित मात्र हैं तो करने का एहंकार आप में नहीं आएगा और शायद इस काम को आप कर जाएंगे करने का एहंकार जिस दिन आ जाता है काम पीछे छूट जाता है एहंकार आगे चला जाता है हम मान के चलें कि हम तो निमित हैं करवाने वाला तो कोई और है योजना बनाने वाला तो कोई और है वो हमारी मदद के लिए खड़ा है तो यही कहकर मैं आप से निवेदन करता हूं कि आप निमित मात्र ही इस संगठन से जुड़ें हमारी संख्या इस संगठन की इतनी कि पूरे मद्ध्य प्रदेश में आदर्श बने परम पुझनिये स्वामी जी ने घोशना की है कि जिन जिलों में ग्यारवसों से ज्यादा सदस्य बनेंगे भारत स्वाविमान के विशिष उन में ही मैं पहले जाऊंगा तो बैतूल एक ऐसा जिला है जहां ये संभावना दि हो जाए तो आप इस द्रश्टी से सोच के चलें हमारे सदस्य बनें इस संगठन में शामिल हो और दूसरा एक विनम्र निविदन करना चाहता हूं वो ये कि इस पूरे अभ्यान में हम किसी के सामने आदर्श प्रस्तुत कर सकें अपने आपको तो हर व्यक्ति हमारी बात मा आदर्श अपने जीवन में नहीं बना सकते तो कोई हमारी बात नहीं माने एक काम तो हम सामुहिक रूप से करेंगे संगठन के रूप में वह यह है कि सुइस बैंक का पैसा लाना टैक्स सिस्टम को बदलवाना एजुकेशन सिस्टम को चेंज करना सब सिस्टम को बदलने क काम सामुहिक है वो हम साथ में करेंगे उसकी लिए राजने तिक लड़ाई लड़नी पड़ेगी वो भी लड़ेंगे लेकिन एक काम व्यक्तिगत भी है वो भी हमें करना पड़ेगा तभी सामुहिक करने की ताकत हमें पैदा होगी व्यक्तिकत काम क्या करना है जिस काम को हम वपेक्षा करते हैं दूसरे करें उसको पहले हम खुद करें तब ही हमारी बात कोई मानेगा तो आप अपने जीवन में कुछ व्यक्तिकत आदर्श प्रस्तुत करें ये मेरी आप से विनम्र प्रार्थना है तो आप क्या कर सकते हैं भारत स्वाविमान का एक सूत्र वाक्य है जीवन में जितना बन सके उतना सादगी रखो विचारों में जितना हो सके उतनी उचाई रखो ये भारत स्वाविमान मान के चलता है आप भी अपने जीवन में इसको ठोक बजा कर धारन करें अपने जीवन में सादगी लाएं कम से कम खर्चे में जीवन चलाएं क्योंकि देश को बड़ा करना है तो अपने को छोटा बनाना पड़ता है तब ही देश बड़ा होता है हम अपने को छोटा कैसे बना सकते हैं देश के ऊपर बहुत सारा करजा है आप जानते हैं सरकार ने उधारी करण और वैश्वी करण की नीतियों की कारण इस देश को उधारी करण में फसा दिया है जिस भारत पर एक पैसे का विदेशी करज नहीं था इस समय भारत पर अठारे लाग करोड का विदेशी करज हो गया है करजा जब जादा हो जाता है देश पर तो इसक मुद्रा भंडार पर असर पड़ता है हमारा निर्यात बहुत कम होता जाता है आयात का खर्चा बढ़ता जाता है निर्यात आयात का घाटा जो हो तो वह नया कर्ज लेने के लिए कि हमको मजबूर करता है और हम एक दुष्चक्र में फस जाते इस दुष्चक्र से देश को निकालिए कैसे निकालेंगे हमारे देश पर अगर करजा बढ़ गया है इस देश को दुष्चक्र से निकालना है तो इसका सरल उपाय है कि जब घर पर करजा बढ़ जाता है तो घर बात करें अपनी जिन्दगी से खरचे कम करिए फाल्तु खर्चे मिटा दीजे जटना फाल्तु खर्चा कम करेंगे पैसा उतना ही बच्ट में जादा होगा और देश की बच्ट जितनी बढ़ेगी विकास के लिए पूंजी वहीं से जादा मिलेगी हमारी सरकार बार-बार पूंजी का रोना रोती है कि हमारे पास पूंजी नहीं पूंजी नहीं पूंजी देश में उपलब्द करानी है तो बचत बढ़ाकर सबसे आसानी से उपलब्द को सकती है बचत बढ़ाने का एक ही रास्ता है कि लोगों के खर्चे कम से कम करा दिये जाएं खर्चे कम कराने का एक ही तरीका है कि आप अपने जीवन में सादगी लाएं फालतू खर्चे ना करें कहां से शुरू करें सबेरे से शाम तक अपने जीवन में देखें क्या-क्या फालतू खर्चे कर रहे हैं उसको कम करें सबसे बड़ा फालतू खर्चा इस देश में है चाय कॉफी का एक साल में 90 खरोड़ करोड़ रुपए हम खर्च कर देते हैं चाय और कॉफी पीने में आप सोचिए कितनी बड़ी रकब यह पीना बंद करें नब्बे हजार करोड देश का बचेगा आप बोलेंगे चाए कॉफी पीना छूपता नहीं है छोड़ना बहुत आसान है संकल्प ले लीजे जीवन में कुछ भी चीज बदलती है आप तै कर लीजे चाए कॉफी बंद कर देंगे दो फाइ जाएगी पेट के आसिडींटी कम होगी तो ब्लड की एसिडींटी कम हो जाएगी रक्त की स्वेटी कम हुई तो असी बीमारियों से बचेंगे आप चाए कॉफी पीने से असी बीमारियां आती है इसलिए छोड़ दीजें आप बोलेंगे फिर क्या पिएं दूद पीजिए लस्सी पीज़े गन्य का रस पीज़े संत्रे का रस पीज़े मुसम्मी का रस पीज़े आवले का रस पीज़े लौकी का रस पीज़े एलो विरा का रस पीज़े टमाटर का रस पीज़े गाजर का रस पीज़े कुछ कमी है क्या आपने पास और चाय कॉफी इसलिए भी बंद थी इस देश में और फोकट में पिलाई थी पहले चाय फिर हमारी आदत इतनी खराब हो गई कि खरीद के पीना शुरू कर दिया तो बंद कर दीजे ये चाय कॉफी दूद पी लीजे मैंने एक हिसाब निकाला सब अंदोस्तानी चाय कॉफी छोड़ें और दूद पीएं और नब्य हजार करोड का दूद ज़्यादा भिके तो बीस करोड गाय या भेंस पालनी पड़ेंगे तब ये दूद पैदा होगा और बीस करोड गाय भेंस पालनी है तो सारे कतल खाने बंद करने पड़ेंगे तब ही ये हो पाएगा कतल खाने बंदोंगे तो मास निर्याद बंदोगा पशुओं की जान बचेगी, उनकी दुआएं मिलेंगी, हमारा काम आसान होगा, दूसरा पशुओं का गोबर और मूत्र खाद के रूप में देश के काम आएगा, चार से पांच लाक करोड की खाद हम बना सकते हैं, बीस करोड जानवरों के गोबर से, और दो से धाई लाक कर की आमंदनी देश की बढ़ा सकते हैं, जानवरों को बचा करके, और डीजल पेट्रोल का जो खर्चा ट्रेक्टर में हो रहा है, खेद जोतने के लिए, उनके लिए बैलों की उपलब्दता करा सकते हैं, गाय और भैस की संख्या बढ़ा करके, इतने फाइदे होते हैं, छोड़ दीजे, आसान है, फिर आप बोलेंगे तो कैसे छूटेगी, जिनको चाए काफी की बहुत लत हैं, उनके लिए बताता हूं कि पानी को खूब गरम करिए, तुलसी पत्ता डाल दीजे उसमें, धनिया पत्ता डाल दीजे, पुदीना पत्ता डाल दीजे, नीबू न आती है, चाए तो 1.500 रुपए किलो की है, अरजुन की चाल का पाउडर डाल के उबाल के उसको पी लीजे, या तो कोई काढ़ा बना के पी लीजे, या तो दिव्य पे आता है पतंजली योग पीठ का वो चाए कौफी की तरह से पी लीजे, कुछ नहीं कर सकते हैं तो खाल पानी को तुलसी पत्ता डाल के उबाल के पी लीजे, खाली पानी उबाल के पी लीजे, बहुत सारे विकल्प हमारे पास है, तै करिए संकल्प के रूप, पैसा बचाईए देश का, देश को जरूरत है आपके पैसे की, इसी तरह से कुछ फालतू पैसा खर्च हो रहा है, सबेरे यज सबेरे आप डात गिसते हैं पेस्ट और ब्रश इस्तेमाल करते हैं हजारों करोड रुपए बरबाद हो रहा है देश का ये बंद कर दीजे दातुन करिए नीम का दातुन, बबूल का दातुन, करंज का दातुन, पाकड का दातुन सबी दातुन tax free है, cost free है किसी भी दातुन का side effect नहीं है और expiry date नहीं है और हर दातुन हर जगे मौझूद है दात भी साफ होंगे, मसूडे मजबूत बनेंगे, मुफत में काम आपका हो जाए नहीं तो दंतमंजन कर लीजे, दंतमंजन toothpaste से सस्ते आते तूथ पेस्ट कितने महंगे पड़ते हैं आप सोचिए मैंने एक आदमी की जिंदगी का हिसाब निकाला 15 साल की उमर से कोई आदमी पेस्ट करना शुरू करे और 75 साल तक पेस्ट करता रहे माने 60 साल उसने जिंदगी का तूथ पेस्ट किया एक लाख 46,000 रुपए उसने खर् 300 रुपए का टूथ पेस्ट तो काजू से महंगा इस काजू 200 किलो टूथ पेस 300 रुपए किलो गाय काई गी 250-300 रुपए किलो और हम कैसे मूर खलो गहीं गाय का घी तो रोटी पे लगाgeben कre सश्ता हैً टूथ पेस्ट जो महंगा है उसको रगड के वाश वेशन में थूपते हैं और सोचते हैं बड़े स्मार्ट हैं तो मैं कहता हूँ और स्मार्ट बनो वो कहते हैं क्या करें मैं कहता हूँ यह पेस्ट को थूपते क्यों हो इसी को रोटी पे लगा लगा के खाओ क्योंकि घी से तो महंगा है तो यह मूर्खता मत करोगा बंद करो यह सब पेस्ट और आपको एक गंबीर बात बताता हूँ मैंने भारत की प्रयोग शालाओं में कॉल गेट का क्लोज अप का पैपसुडेंट का सिवा का का फॉरहंस का स और प्रयोग शाला बोलती है कि यह टूथपेस जानवरों की हड्डियों के पाउडर से बनते हैं कोई गाय की हड्डियों से बनता है कोई भैस की हड्डियों से कोई बकरे बकरियों की हड्डियों से कुछ टूथपेस सुवर की हड्डियों के पाउडर से बनते हैं अब हम और सबसे खराब बात जो toothpaste की आपको पता होनी चाहिए वो ये कि सभी toothpaste में जाग बनता है जाग बनाने के लिए chemical डालना पड़ता है वो chemical वही है जो shaving cream में डालना पड़ता है डिटर्जेंट पाउडर में डालना पड़ता है डिटर्जेंट सोप में डालना पड़ता है वही केमिकल टूथ पेस्ट में डालना पड़ता है उस केमिकल का नाम है सोडियम लॉरेल सल्फेट और यह कैंसर करता है इसलिए पेस्ट मत करिये, दंट मंजन करिये, दातूं करिये, पैसा बचेगा देश का। इसी तरह से फाल्तू खर्चा मत करिये शेविंग क्रीम लगाने में। भाईयों से निवयदन है कि दाड़ी बनाएं शेविंग क्रीम इस्तेमाल ना करें। बहुत पैसा बचेगा देश का फिर आप बोलेंगे क्या करें स्वामी रामदेव जी हो जाएं दाड़ी बढ़ाएं शेविंग करना ही ना पड़े और अगर शेव करना ही है तो बिना शेविंग क्रीम के दाड़ी बनाएं तो तरीका क्या है थोड़ा गरम पानी ले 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 चेहरे में मालिश कर ले थोड़ा दूद ले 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 चेहरे पे लगाएं और रेजर चलाएं बहुत क्लीन शेव बनते हैं थोड़ा दही ले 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 दही लगाएं और दाड़ी बनाएं बहुत अच्छी दाड़ी बनते हैं थोड़ा तेल ले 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 पानी में तेल मिलाके चहरे पे लगाएं, रेजर चलाएं, बहुत क्लीन शेप बनती है, मैं दस साल से ये करता हूँ, और इसके चार फाइदे हैं, पहला फाइदा है, बलेड का खर्चा कम होता है, आप अगर दूद लगाते हैं, दही लगाते हैं, तो चहरे में चिकनाई आती है, तो रेजर आसा केगा तो आप सब स्मार्ट हो जाएंगे फोकट मैं स्मार्ट बनने का फॉर्मूला बता रहा हूं कल से शुरू कर दीजे और आप अकेले मत करिए दूसरों को बताई कि दाड़ी दूद से बनाओ दाड़ी दही से बनाओ तेल से बनाओ शेविंग क्रीम का खर्चा बचाओ हजारों करोड बचता है और माताओं बेहनों से निवेदन करना चाहता हूं कि आप क्रीम पाउडर लिपिस्टिक मत लगाओ बहुत पैसा खर्चो रहा है बहुत खर्चा है फेर एन लवली एक क्रीम आती है पचीस ग्राम चालीस रुपई की पचास ग्राम असी की सौ ग्राम एक सो साथ की एक किलो सोलेस रुपई की अब सोलेस रुपई किलो की क्रीम लगाए उससे अच्छा है चार किलो बादाम खरीद के खाए और वो क्रीम आप एक किलो लगाना या सौ किलो जिंदगी में गोरापन कभी नहीं आएगा ये जूट बोलते हैं फेर और लवली गोरेपन की क्रीम एक भैस को मैंने चार साल लगा के देख लिया वो अभी तक काली की काली दुनिया में कोई काला गोरा नहीं हुआ फेर और लवली से जो फेर और लवली से काले गोरे हो जाते तो अफरीका में तो कोई काला रहना नहीं चाहिए उल्लू बनाते हैं आपको छोड़िए इसको बेकार है इसको छोड़ेंगे दूसरी क्रीम छोड़ेंगे कॉस्मेंटिक्स छोड़ेंगे साल में 56,000 करोड रुपए देश का बच्चता है और अंग्रेजी दूआएं छोड़ेंगे खरीदना तो 6,000,000 करोड रुपए बच्चता है परसीटामोल, इस्रेप्टोमाइसिन, टेरमाइसिन, बेरालगन, बूटाजोन, आकसिफिन, बूटाजोन, एस्परिन, कोल्डारिन, एनसिन ये सारी अंग्रेजी दूआएं अगर छोड़ दें, तो लगबग 6,000,000,000 करोड रुपए देश का बच्चता है, तो आप बोलेंगे इनको कैसे छोड़ सकते हैं, बहुत आसान काम है, बीमार पढ़ना बंद कर दो, सब दवाएं छूट जाएंगी, आप बोलेंगे ये कौन सा तरीका हैं, रोज प्रणायाम करो योग करो, बीमार पढ़ो गई नहीं, क्योंकि स्वामी राम देव जी ने सारी दुनिया को यही सिखा दिया, आपको मालूम है, स्वामी जी कब से बीमार नहीं पढ़े, एक दिन मैंने पूछा, तो कह रहे थे कि जब से गुरुकुल छोड़ा तब से बीमार नहीं पढ़ गुरुकुल छोड़े सालों साल हो गए, 25 साल से जादा हो गए, क्यों नहीं पढ़े, तो कहते हैं, रोज प्राणायाम करता हूं, रोज योग करता हूं, बीमार होने का सवाल ही ने, वात पित्तकफ तीनों संतुलित रहता हैं प्राणायाम करने से, तो स्वामी रामदेव जी कर सकते हैं आप भी कर सकते हैं अखवार वाले कई बार जो है ना मुझे फोन करते हैं अखवार वाले बड़े टेड़े लोग होते हैं वो तो राजी भाई एक ख़वर हमें नहीं मिली आज तक बाबा कब बीमार पढ़ खवर चाहिए उन्पे और वो कहते हम फ्रंट करने वाले नहीं है क्योंकि रोज या प्राणायाम जो आदमी करे योग करे बीमार पढ़ी नहीं सकता तो आप भी प्राणायाम करो योग करो बैतूल में अच्छी कक्षाएं लगती हैं कई योग सिक्षक यहां सिखाते हैं और निशुलक सिखाते हैं और घर घर जाके आते हैं क्या मुश्किल है आपको ठोड़ा आले से थोड़ी तंद्रा दूर करतो, इकठे होना शुरू चाइओ पार्कों में इकठे हो जाओ, इसकूल में इकठे हो जाओ, कहीं भी इकठे हो जाओ, शीख लो उसे, दूसरों को सिखा दो, ज्यादा कुछ सीखने की जरूर नहीं है भस्त्रिका सीख लो कपाल भाती सीख लो अनुलोम विलोम सीख लो उदगीत सीख लो प्रणव सीख लो साथ प्रणयाम स्वामी जी बताते हैं और रोज आदा पौना घंटे करना शुरू कर दो एक ही दिन में कोई सीख सकता है आप तो टीवी के सामने बैठ कर ही आए जाता है बस करना शुरू कर दो तो बीमारी गायो और कभी गलती से बीमारी आ जाए तो आयुरुवेद चिकत्सा के केंद्र खुले हुए हैं जगे जगे पतंजली योग पीठ के सेवा केंद्र चल रहे हैं वहां वैद्द बैठे हुए हैं उनसे जाके परामर्ष ले हैं दवा लेनी है तो ले लो नहीं लेनी तो रसोई घर की अपनी दवा कर लो रसोई घर में सब दवाएं हैं जीरा है धनिया है मैथी है काली मिर्च है फिर आपकी सबतरे की खाने पीने की सबजियां है दाले है फिर शहद है फिर घी है ये सब दवाएं हैं आपके पास इ बड़ी बूटी रहस से उस पुस्तक का नाम है सब जानकारी उसमें दी गई है हर छोटी बीमारी से लेके बड़ी से बड़ी बीमारी आपको सुनकर हैरानी होगी कि कई बड़ी बीमारियां इतनी बड़ी हैं कि एलोपैथी के डॉक्टर हाथ उठा देते हैं कि अब यह हम कर करो नहीं तो मरने का इंतिजार करो डाइलिसिस थोड़े दिन करते हैं उसके बाद डाइलिसिस की भी लिमिट तूट जाती है अब जड़ी पूटी रहस में इसके लिए इतनी अक्सीर दवा है जिसका मैंने हजारों मरीजों पर इस्तेमाल करके देखा पीपल के पत्ते का रस नीम के पत्ते का रस सबेरे और शाम आदा आदा कप या चौथाई चौथाई कप किसी भी किड्नी प्रेशन्ट को पिला दो तीन महीने में फिर वैसे ही भागने लगता जो भीमारी के पहले था अब यह बताओ पीपल कहा नहीं मिलता और यह बता ओंनी कहा नहीं मिलता अब पीपल और निम के पत्य के रस्ते इतना बड़ा चमतकार हो जाता है तो ऐसे एक दोने लाखों चमत-कार हैं आयुरुवेद में बस इसको जानने की जरूरत है तो मेरा तो निवेदन है कि अपने योग सिक्षकों से पूछ पूछ कर जानना शुरू कर दो नहीं तो पुस्तक हैं उनको पढ़ पढ़ कर जानना शुरू कर दो अपने जीवन में प्रयोग करो दूसरों को बताओ तो बीमार नहीं पढ़ो तो चिकित्सा का साड़े छे लाग करोड का खर्चा बचे और एक आखरी निवेदन कहना चाहता हूं उन से जो खेती करते हैं और किसान हैं और यहा बैठे हुएं उन से निवेदन हैं कि वो भी अपना खर्चा बचाएं यूरिया डी एपी सुपर फॉस्विट जो खेत में आप डालते हो लाखों करोड़ों का खर्चा इसमें भी है एक साल में 4,80,000 करोड़ रुपए खर्च होता है जब यूरिया हम खेत में डाल देते ये खर्चा बचाओ और इसके इस्था पर्मुला बताना चाहता हूं भरपूर उपज मिलती बस डालने का तरीका मालूम होना चाहिए अभी बहुत सारे किसान क्या करते हैं गाय बेल भैस का गोबर सुखाते हैं तीन-तीन महीने 4-4 महीने सूखता है शूखने के बाद के लेके हैं इससे उपज नहीं मिलेगी अच्छी उत्पादन जादा लेना है तो गोबर को गीला करके डालो खेत में बस इतनी सी बात है गोबर जब गीला डालते हैं तो जीवानुओं की संख्या करोडों में होती है जब गोबर सूखा डालते हैं तो जीवानुओं की संख्या सेक्डों में होती है खेत की मिट्टी में सारा खेल जीवानू करते हैं उनकी संख्या जितनी जादा आप बढ़ा दोगे उत्पादन उतना ही खेत में जादा मिलेगा हमारे देश में पचास अजार से जादा किसान है जो गाए बेल भैस का गोबर गीला करके खेत में डालते हैं और करोणों किसान हैं जो सूखा डालते हैं दोनों का उतलना करता हूं जो किसान गाए बेल भैस का गोबर गीला करके डालते हैं उनके एक एकड़ खेत में 90 मीट्रिक टन गन्ना पैदा होता है और जो सूखा डालते हैं उनके खेत में 25 मीटरी टन से जादा गन्ना कभी पैदा ही नहीं होता है जो किसान सूखा गोबर डालते हैं उनके खेत में 12 कुंटल गेहूं होता है जो गीला करके डालते हैं उनके खेत में 25 कुंटल गेहूं होता है जो किसान सूखा गोबर डालते हैं उनके खेत में धाई कुंटल कपास होता एक एकड़ में और जो गीला करके डालते हैं उनको साथ कुंटल कपास होता एक एकड़ में हर एक उत्पादन जादा मिलता है गोबर को गीला करके डालो बस अब गीला कैसे करना है गोबर ले लो गाय का मूत्र ले लो भैस का ले लो बैल का ले लो कोई भी जानवर का गोबर और मूत्र ले लो मूत्र में गीला करो पहले दस किलो गोबर दस लीटर मूत्र मिला लो एक किलो किसी भी डाल का आटा डाल दो मुंग की डाल, अलुद की डाल, मसूर की डाल, अरहर की डाल, और एक किलो खेत की मिर्ण की मिट्टी उसमें डाल दो, ये पांचों चीजों को मिलाकर एक ड्रम में रख दो, पंदर दिन तक रखना, पंदर दिन में ये खात तयार हो ज खेत खाली है, तो सीधे छिड़क दो, और खेत में फसल खड़ी है, तो पानी जब खेत में लगाते हो, तो पानी में मिला दो, तो सब पौधों की जड़ों को ये मिल जाएगा, अब ये जो गोबर, गोमुत्र, गुड़ दाल का आटा और मिट्टी का घोल है, इसमें क्या है इसमें कैलशियम है, नाइट्रोजन है, फॉस्फोरस है, पुटाश है, आईरन है, सलफर है, मेगनीशियम है, मेगनीज है, कोबॉल्ट है, सिलीकॉन है, अठारे सूपश्म पोशक तत्तों हैं इस खाद में, और इतने ही तत्तों की जरूरत है मिट्टी को, और जो जरूरत आप मिट्टी की पूरी कर दें, तो मिट्टी तो सोना देती है, यह मोटी सी बात है, तो किसान लोग इस तरह से खेती करना शुरू करें, खाद का यूरिया डिएपी का 4,80,000 करोड का खर्चा बचेगा, और खेत में कभी कीड़ा आ जाए, तो कीड़े को मारने के लिए ग कि गाय के मूत्र में, बीस लीटर गाय के मूत्र में, दो ढ़ाई किलो नीम के पत्ते की चट्नी मिला दो, दो ढ़ाई किलो धतूरे के पत्ते की चट्नी मिला दो, दो ढ़ाई किलो आकडा के पत्ते की चट्नी मिला दो, दो ढ़ाई किलो सीता फल के पत्ते की चट्नी मिला दो, वो सारे पत्तों की चट्नी बना के गो मूत्र में मिला दो, जिनको गाय नहीं खाती, बस इतना याद रखो, कितने भी तरह के पत्ते जिनको गाय नहीं खाती, उनको पीस के गो मूत्र में मिला दो, मूत्र को उबाल लो, उबाल के उसमें पानी मिला दो, 200-200 लीटर, एक पैसा भी आपको बजार में जाके खर्च करने की जरूरत तो किसान खेती में खर्चा बचाएं शहर में रहने वाले परिवार का खर्चा बचाएं कुल मिलाकर देश में पंद्र बीस लाक करोड रुपाई अगर हमने बचत कर ली तो इसी से सेविंग्स हमारी बढ़ पाएगी और पूझी की कमी पूरा हुआ तो हमें कटोरा लेके दूसरों से भीक नहीं मांगनी पड़ेगी हम स्वदेशी और स्वाभिमानी राश्व अपने को बना पाएंगे जो स्वावलंबी होता है वही स्वाभिमानी हो सकता है तो इस भारत को एक स्वाभिमानी एकारी मिटाना यह सब करने के लिए भारत स्वाभिमान का अभियान है आप सब मिलकर इसमें सहयोग करेंगे तो जरूर ऐसा भारत बनेगा जिसका सपना हमारे शहीदों ने देखा था महापुर्शों ने देखा था और आज हम देख रहे हैं यही कहकर मैं मेरे व्याख्या को आप कहेंगे तो मैं आपका बहुत आभारी रहा हूँ